आज हम सब लोग आ चुके हैं dadri vidhansabha में। जनता अपनी समस्याएं बताएगी और नेता उस पर आज जवाब देंगे।
क्षेत्रीय मुद्दे देख लो, रोजगार के मुद्दे देख लो।
सबसे पहले सुरक्षा चाहिए, आदमी सुरक्षित रहेगा तो हर काम करेगा।
जो काम पहले गुंडे कर रहे थे वो काम आज उत्तर प्रदेश की पुलिस कर रही है।
जनता के पैसों से बिजली तो दे देंगे, लेकिन जो सुरक्षा इन्होंने दी है उसको कैसे दे पाए?
चापलूसी करने वाले लोग ये, अरे पूरे देश का बेच के खा गए ये सिर्फ ढोंग करते हैं, गाय माई घूम रही बेचारी।
भाजपा की इसमें औरत सुरक्षित है।
मस्जिद भी बनवाएगी, मंदिर भी बनवाएगी, गुरुद्वारे भी बनवाएगी, सभी बनवाएगी।
अस्सी प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत क्या करे, राज्य छोड़ के चले जाए?
मन की बात करके बात खत्म कर दी।
अगर इन्होंने सत्तर साल से कुछ किया होता ना तो आज इनको लड़ना नहीं पड़ता।
झूठे ने झूठों से कहा सच बोलो, अरे भाई सरकारी ऐलान हुआ है सच बोलो।
नमस्कार, तो News World India के खास कार्यक्रम माहौल गर्म है में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। आज हम सब लोग आ चुके हैं dadri vidhansabha में। यहाँ हमारे साथ नेता भी मौजूद हैं, यहाँ हमारे साथ जनता जनार्दन भी मौजूद है। जनता अपने मुद्दे बताएगी, जनता अपनी समस्याएं बताएगी और नेता उस पर आज जवाब देंगे, क्योंकि कार्यक्रम यहाँ पर जनता और प्रतिनिधियों को जोड़ने का है। ऐसे में हमारे साथ कुछ नेता लोग भी मौजूद हैं जिनसे हम आपका परिचय करा देते हैं। अपना परिचय खुद दीजिएगा, आप बताइए कहाँ से आप, कौन सी पार्टी?
मैं सत्यपाल चौधरी, <clears throat> प्रवक्ता भीम आर्मी आजाद समाज पार्टी।
ठीक है, तो फिर ये आजाद समाज पार्टी से आप?
मैं महेश शर्मा, भाजपा ग्रेटर नोएडा मंडल से अध्यक्ष हूँ।
ठीक है, सत्तारूढ़ पार्टी से आप? आप?
प्रोफेसर ए के सिंह, आम आदमी पार्टी से प्रवक्ता।
ठीक है, मुफ्त वितरण पार्टी से आप? आप?
मैं राव कपिल भाटी, कांग्रेस पार्टी से हूँ, जिला प्रवक्ता।
ठीक है, तो हमारे पास चारों पार्टियों के प्रवक्ता हैं, जिसमें से कुछ बड़ी पार्टियां हैं तो कुछ छोटे दल हैं, लेकिन इस बार छोटे दल भी पूरी तैयारी के साथ हैं, बड़े दल तो अपनी तैयारियां लेकर घूमते ही रहते हैं। ऐसे में सबसे पहला जो सवाल होगा मेरी सत्ता में आसीन जो पार्टी है उनसे होगा, आप ये बताइए कि पिछले साढ़े चार साल का अगर मैं पूरा रिपोर्ट कार्ड लेकर आपके सामने पेश कर दूं, आप किन मुद्दों के साथ आप कहते हैं कि हम एक बार फिर सत्ता की चाबी जो अपनी जेब में रखने वाले हैं?
हमारा घोषणा पत्र आप देख लीजिए, घोषणा पत्र पर जो हमारी घोषणा हुई थी हम उस पर पूरे खड़े हैं। पूरे साढ़े चार साल जो हमने घोषणा की थी, गरीब तबके को, पंक्ति में खड़े हुए अंतिम व्यक्ति को जो सुविधाएं मुहैया होनी थी वो सुविधा मुहैया हो।
जनता तो कहती है कि घोषणा पत्र दिखाना सिर्फ चुनाव से पहले की बात होती है, उसके बाद तो आप भी रखकर भूल जाते हैं कहाँ रख दिया।
भाई साहब आप कैसी बात कर रहे हैं, मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले तो प्रभु श्री राम का भव्य मंदिर हमारे घोषणा पत्र का पहला एजेंडा था। क्या आपको नहीं मालूम? पूरे जनता को मालूम है प्रभु श्री राम का भव्य मंदिर बन रहा है। आतंकवाद से मुक्ति दूसरा हमारा एजेंडा था, वो आप अच्छी तरह देख रहे हैं। जम्मू कश्मीर का भी आप देख रहे हैं, वहाँ भी
राष्ट्रीय मुद्दों पर लड़ेंगे कि क्षेत्रीय मुद्दों पर लड़ेंगे?
सबसे पहले तो राष्ट्र, भाई साहब जब राष्ट्र रहेगा तभी तो क्षेत्र रहेगा। अगर राष्ट्र नहीं है, धर्म को नहीं बचा पाओगे, राष्ट्र को नहीं बचा पाओगे तो आप तालिबान को देखो ना।
ऐसा तो नहीं होगा कि आप राष्ट्र राष्ट्र करते रह जाएंगे, ये जातिगत गणित लगाकर सीधे आपसे वोट हड़प जाएंगे।
क्षेत्र, क्षेत्र को अगर दशा और दिशा देने का काम किया तो सिर्फ भाजपा ने किया। क्षेत्र में बताइए क्या समस्या?
ठीक है, सीधे कांग्रेस पर आऊंगा। आपकी पार्टी ने राष्ट्र क्या सेंटर की बात करूं, राज्य में भी सबसे ज्यादा आपकी पार्टी यहां पर रही है। ये बताइए, अब तो आप कहीं नजर नहीं आते, हालांकि प्रियंका गांधी जी के आने के बाद थोड़ी बहुत हलचल दिखी है, लेकिन ये बताइए कि आपकी पार्टी अब ये कह रहे हैं कि क्राइम रेट बिल्कुल डाउन होता जा रहा है, जो समस्याएं हैं वो कम होती जा रही हैं। आप एक बार फिर से तेजी के साथ आने की कोशिश कर रहे हैं, आप किन मुद्दों के साथ हैं?
जो इन्होंने कहा कि भाई यहाँ पे क्राइम कम हो गया है, इनके खुद के एमएलएज आपने देखा होगा, कुलदीप सेंगर वाला केस सुना होगा, उसमें वो खुद बलात्कार करते हैं, खुद अत्याचार करते हैं। जो जिस महिला पे जिसका बलात्कार किया उसके जो वो थे गवाह वगैरह थे या उसके जो फरियाद
पार्टी से निकाल दिया, उसका क्या मतलब है?
नहीं देखो, पार्टी से निकाल देना एक अलग बात है, अगर जब दोषी पकड़ा जाता है तो मजबूरी हो जाती है, वो बहुत हाईलाइट हो गया मामला।
आपकी पार्टी में सब दूध के धुले हैं,
ऐसा नहीं है, अगर पार्टी में धुले नहीं है तो ये भी तो अब सत्ता भोग रहे हैं। अगर
मतलब आप दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। ठीक है, आप बताइए, आप सबसे पहले आपसे जब बातचीत करते हैं आम आदमी पार्टी से तो मुफ्त एक शब्द जो दिमाग में आ जाता है, इस बार क्या क्या मुफ्त देने वाले हैं उत्तर प्रदेश में आप?
देखिए, ये मुफ्त का जो शब्द भारतीय जनता पार्टी द्वारा लॉन्च किया जाता है।
अरविंद केजरीवाल जी तो कहते हैं कि 300 यूनिट मुफ्त फ्री बिजली देंगे।
मेरी बात तो पूरी होने दीजिए। जब सांसद, विधायक और वहाँ के जितने आईएएस से लेकर पीसीएस स्तर तक मुफ्त की बिजली, मुफ्त का घर, मुफ्त का पानी, मुफ्त का कार, मुफ्त का डीजल, मुफ्त का पेट्रोल लेते हैं, क्या वो मुफ्त की बात नहीं होती है?
तो आप कह रहे हैं कि मुफ्त कुछ नहीं है, बस जनता का जो पैसा है वो घुमा फिराकर उन्हीं तक बिजली के तौर पर उनको दिया जाएगा। ये बताइए, आपसे आजाद समाज पार्टी से आप, आपसे पहला सवाल तो ये रहेगा कि आपको नहीं लगता कि जो बड़ी पार्टियां बैठी हैं, बीजेपी बैठी है या फिर समाजवादी पार्टी हुई, ये पार्टियां आपको कहीं ना कहीं निचोड़ने का, चूसने का काम करती हैं, चुनाव के बाद आप खत्म, बस आपका इतना ही रोल है?
नहीं, बड़ी पार्टी का क्या मतलब है? <clears throat> बड़ी पार्टी तो वो होती है जिसके पास ज़्यादा जनाधार हो। आज यदि पूरे देश में कहीं आपको विपक्ष के नाम पे दिखाई दे रहा है तो वो चंद्रशेखर का चेहरा है। चाहे कहीं दलितों पर अत्याचार हो, चाहे गोरखपुर में हो, चाहे कानपुर में हो, चाहे लखनऊ में हो, चाहे चाहे हाथरस में हो, सब जगह जहाँ जहाँ अत्याचार होता है, खासकर गरीब पे, ओबीसी, एसटी और माइनॉरिटी के लोगों पे, वहाँ चंद्रशेखर ही तो खड़ा दे, खड़ा दिखाई देते हैं। पाँच साल में पिचानवे मुकदमे हैं और तीन बार एनएसए का सामना कर चुका जो आदमी, उससे बड़ी ताकत और क्या होगी? तो हम तो बड़ी ताकत, हम छोटा कभी मानते ही नहीं अपने। जरा कटाक्ष वाली बात करूँ तो बुरी लग जाए लोगों को। देखिए, केवल एससी के लोगों की दो पार्टियां, एक बहन कुमारी बहन कुमारी मायावती जी जो एससी, एसटी, ओबीसी और माइनॉरिटी को रिप्रेजेंट करती है, उनकी बात मैं कर रहा हूँ।
आप जातिगत पार्टी हैं, आप ये कह रहे हैं।
और ये संविधान में लिखा हुआ जातिवाद की बात नहीं है, ये बाबा साहब ने संविधान में लिखा है।
क्या लिखा है बाबा साहब ने संविधान में?
एस सी एस टी ये कैटेगराइज किया
ये लिखा है कि एससी एसटी की, अच्छा नहीं, वो कैटेगराइज तो किया है, पार्टी कहाँ कैटेगराइज की है?
नहीं, हम उनका प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। हमारा कहना मतलब ये है पिचासी परसेंट लोगों को बहन कुमारी मायावती जी का बसपा का भी दावा है और हमारी पार्टी का भी दावा, आजाद समाज पार्टी का भी, और पंद्रह परसेंट को ये लोग रिप्रेजेंट करते हैं।
अब जनता से बात कर लेते हैं, यहाँ के जो प्रमुख मुद्दे हैं उस पर आएंगे सीधे तौर पर। आप बताइए, यहाँ पर कौन सी पार्टी है जिसने जो वादा किया वो पूरा किया, और कौन सी पार्टी आपको लगता है कि अगर उसको मौका मिले तो वो शायद आपके वादों को पूरा कर सके जो करा गया था?
देखो, अगर क्षेत्रीय मुद्दों पर बात करें, आज हम लोग सबसे ज़्यादा परेशान हैं। हम लोग यहाँ के मूल निवासी हैं। हमारे यहाँ किसान आंदोलन देख लो, क्षेत्रीय मुद्दे देख लो, रोजगार के मुद्दे देख लो। 200 किलोमीटर दूर का आदमी यहाँ के रोजगार कर रहा है, हमारा आदमी यहाँ के सफाई करेगा, यहाँ का जो मूल निवासी है वो क्या काम करेगा? तो सबसे पहले तो मैं सत्ताधारियों से बोलना चाहता हूँ कि कुछ यहाँ के मूल निवासियों के लिए करें। और हमें आज ये चारों पार्टियों के प्रवक्ता बैठे हुए हैं, अब आपने देखा ये कैसे लड़ रहे हैं, तो जनता की बात कोई नहीं कर रहा, जनता बहुत परेशान है। मोहल्ला गर्म नहीं है, हमारे मोहल्ले गर्म है। आप देख सकते हो लोगों को, ये जनता है, ये परेशान है। बताइए जी क्या समस्या है आपकी, बताओ, बोलो।
ये बताओ, बताइए क्या समस्या है?
सर ऐसा है, सबसे पहली समस्या ये है कि आज से चार साल पहले असुरक्षित थे लोग, चैन स्नैचिंग हो रहा था रोड में जब जा रहे थे लोग
सपा सरकार की बात कर रहे हैं आप, जो सपा सरकार थी तब ये सब कुछ हो रहा था।
उस समय, लेकिन अब तो सुरक्षित हैं लोग। सबसे पहले सुरक्षा चाहिए, आदमी सुरक्षित रहेगा तो हर काम करेगा, झाड़ू भी लगा लेगा, खेती भी कर लेगा, बिजनेस भी कर लेगा। यदि सुरक्षा नहीं हो।
ठीक है, मैं समझ गया आपकी सुरक्षा की बात करें, आप सुरक्षा के मुद्दे को लेकर आप बात कर रहे हैं। ये बताइए, ये तो सीधे तौर पर कह रहे हैं, यहाँ के स्थानीय लोग हैं, ये कह रहे हैं कि समाजवादी पार्टी की जब सरकार थी तब गुंडागर्दी चरम पर थी, बीजेपी आई, इन्होंने सुरक्षा दी है। तो ऐसे में आप ये बताइए कि मुफ्त का देकर या फिर आप बिजली को देकर, जनता के पैसों से बिजली तो दे देंगे, लेकिन जो सुरक्षा इन्होंने दी है उसको कैसे दे पाएंगे?
देखिए, आम आदमी पार्टी के द्वारा जो दिल्ली में कैमरे लगवाए गए थे ना, उस कैमरे के द्वारा प्रधानमंत्री की जो भतीजी थी, जब उनसे जब जब छिनैती हुई थी और उसके उसके जो है कैमरे के द्वारा उसको पकड़ा गया था। तो सुरक्षा ये होती है, सुरक्षा ये होती है कि जो भी गलती करे उसको पकड़ने के लिए जो व्यवस्थाएं होती है वो करें। बत बताइए कितना इन्होंने कैमरे लगवाए हैं।
भैया पूरी पूरी दिल्ली ने देखा सुरक्षा क्या होती है। छत पे पेट्रोल बम एक लड़के को ले जाके दिन में काट दिया जाता है। ये कहीं नहीं, ये घूम फिर के वहीं कांग्रेस के पास पहुंच गए। ये कांग्रेस की बी पार्टी है और तुम्हें सारा भाई साहब आपको नहीं, जनता को पता दिल्ली में क्या हुआ। पेट्रोल बम कुछ नहीं सुनी थे आपकी सब, आपकी शह पे सारे सारे दंगे हुए।
हाईकोर्ट ने कह दिया सुनियोजित थे, लेकिन आरोप कहीं और लगाया गया है। आप क्या कर रहे थे वहां पर? ठीक है, आप कांग्रेस की बात करता हूं। कांग्रेस पार्टी में एक अच्छी चीज अब देखने को मिल रही है कि अब हलचल नजर आ रही है। प्रियंका गांधी जी जब से आई है उससे पहले तो पार्टी कार्यालय जब हम गली गली देखते थे तो कांग्रेस का पार्टी कार्यालय नहीं मिलता था। कहीं चले जाएं, गोंडा चले जाएं, बस्ती चले जाएं, फर्रुखाबाद चले जाएं, मैनपुरी चले जाएं, पार्टी कार्यालय देखना मुश्किल हो जाता था। घंटों घूमते रहो तब जाकर कई किलोमीटर में एक जाकर पार्टी का कार्यालय मिल गया तो मिल गया। अब हालांकि इतना है कि हलचल दिखने लगी है। क्या लगता है कि प्रियंका गांधी के सहारे जो नैया है, जो नाव है, वो पार कर जाएगी?
देखो, जनता हमेशा बदलाव चाहती है और उसका कारण ये होता है कि जनता किसी से आस लगाती है। जब अगर मैं आज मैं अपना मैनिफेस्टो देता हूँ और चुनावी घोषणा पत्र बहुत अच्छे से बताता हूँ तो जनता चाहती है कि भाई ये नेता हमारा जो है उद्धार करेगा, लेकिन भाजपा ने उस सब ऐसा कुछ किया नहीं। इनके जो घोषणा पत्र था वो बहुत ही ज़्यादा हाईली था और उसके बाद जो आप प्रत्यक्ष में देखोगे जो ज़मीनी स्तर पर वो ऐसा खास काम नहीं हुआ। अगर हमारी सरकार आएगी तो हम अपनी तरफ से जो सुविधाएं दे सकते हैं वो किसानों को देंगे।
ये बिल्कुल किसी को लगता है कि कांग्रेस जो है सत्ता में आने के लिए कुछ भी इनके पास कुछ भी है, कुछ भी थोड़ा बहुत कुछ भी है इनके पास।
इस पार्टी ने तो सत्तर साल से लूटा है। हमारे नेता सचिन पायलट, उनको वहाँ का मुख्यमंत्री बनाते तो हम मानते हाँ कांग्रेस है, किसी मूल निवासियों को हक देते। कहाँ से आ रहे हैं वाड्रा टाडरा, उन्हें सब पद दे देते हैं, उनके पद मिलते हैं।
ठीक है, बिल्कुल भी लगता है कि कांग्रेस के पास कुछ भी है इस बार आने के लिए। कांग्रेस चुनाव तो लड़ रही है, बाकायदा कार्यकर्ता में भी जोश थोड़ा बहुत आया, जो कल तक सो रहे थे घरों में वो भी सड़क पर आ गए हैं, इक्का दुक्का ही सही लेकिन सड़क पर आ गए। आपको लगता है कि कांग्रेस के पास कुछ भी ऐसा है ये बीजेपी जैसी पार्टी से लड़ पाएगी?
पिछले सत्तर साल से इन्होंने किया ही क्या है देश के लिए? अगर इन्होंने सत्तर साल से कुछ किया होता ना तो आज इनको लड़ना नहीं पड़ता। आज जो बीजेपी इतना काम कर रही है, आप जाके देखो यहाँ के यूपी में, आज यूपी में सत्ता में है योगी जी। एक एक रोड देख लो जाके, कितने सेमी रोड बना दिए इन्होंने सत्तर सालों में। अगर इतना बना दिया होता।
आपकी बात का मैं लबोलुआब समझ गया। इनका कहना यह है कि इतनी बड़ी पार्टी रहे आप, आपको सत्तर साल क्या मतलब साठ पैंसठ अगर पूरा गणित देखा जाए तो साठ साल तो आप सत्ता में रह ही रहे हैं। अगर आपने कुछ किया होता तो आपकी हालत आज ये ना होती कि आपकी पार्टी कार्यालय ढूंढने के लिए घंटों घंटों घूमना पड़ता। जी,
ये जो ये जो बिकना है माल देश में, जो <clears throat> Indian oil बिक रही है, एल आई सी बिक रही है, रेल बिक रही है, रेल के डिब्बे बिक रहे हैं, हवाई अड्डा बिक रहा, अडानी अंबानी को और किसको, उनके दोस्त है वो, वही सरकार चला रहे हैं।
किसको बेची है?
ये जो बेच रहे नहीं, ये भी नहीं, ये भी बिक रहा, बेच दिया।
कुछ है आपके पास, कुछ स्लिप है जिसमें ये पता लग जाए कि बेच दिया है?
हाँ हाँ, क्यों नहीं, स्लेपा पूरा औने पौने रेट में, औने पौने रेट में देखा जा रहा।
कितने रुपए में, कितने रुपए में बेचा है? आपसे बात किसने कही?
हम कह रहे हैं, हम रोज रोज खबरें हैं, रोज खबरें हैं, अध्यादेश बाकायदा पास हो।
आपसे किसने कही? आपसे किसने कही ये बात? नहीं नहीं, मैं ये पूछ रहा हूं आपसे बात किसने कही?
मैं कह रहा हूँ लोकसभा, लोकसभा की कार्रवाई में देखता हूँ मैं, लोकसभा की मैं लोक मैं वही बता रहा हूँ, मैंने सुन तो लो, सुन तो लो।
ऐसा है, आप एक जनप्रतिनिधि के तौर पर बैठे हैं, आप जनता से कह रहे हैं कि बेच दिया। मैं ये कह रहा हूं कि कहां बेचा, कितने में बेचा, किसको बेचा?
लोकसभा की कार्रवाई में बाकायदा सीतारमन ने इस देश की जो वाणिज्य मंत्री है उसने बाकायदा घोषणा की है, बाकायदा कानून लेकर आए हैं कि हम इन इन चीज़ों को बेचेंगे, हवाई अड्डे को बेचेंगे, हम तेल कंपनियों को बेचेंगे, हम बी एस एन एल को बेचेंगे, हम एल आई सी को बेचेंगे, बाकायदा अध्यादेश है बाबू जी।
लीज में और बेचने में आप अंतर समझते हैं?
लीज तो सुनो, लीज तो और भी ज़्यादा खतरनाक है, बेचने में तो कम से कम लागत तो मिल जाएगी सरकार को, लीज पे दे रहे हैं और लीज पे देना नहीं, लीज पे देना और भी खतरनाक है।
ठीक है, ये बेच रहे हैं कि लीज पे दे रहे हैं? तो आप बेचने क्यों बोल रहे हैं? तो आप खतरनाक शब्द पहले बोलिए।
लीज मैं कह रहा हूँ नब्बे साल, नब्बे साल की लीज पर आपने दे दिया, नब्बे साल बाद वो तो औने पौने में लीज पर ले लेगा, बिकता था उसके कम से कम कीमत तो मिल जाती। यहाँ तो बेवकूफ बना
अच्छा ठीक है, चलिए, ये तो कह रहे हैं कि भैया सब बेच दिया आपने, जनता से सीधे कह रहे हैं कि बेच दिया आपने।
ये जिसको बेचना बोलते हैं ना, इनसे पूछिए क्या अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में भेजते हैं ये? पूछिए इनसे, फिर बताएंगे हम जवाब देंगे।
बताइए।
सरकारी, तुमने हालत ऐसी कर दी है कि वो प्राइवेट में नहीं जा सकते।
ठीक है, ठीक है, हाँ बताइए।
यही बात हम इनसे कहलवाना चाह रहे हैं।
सारे प्राइवेट, सारे प्राइवेट स्कूल बीजेपी वालों के।
जब कभी हम छोटे, आप आप बोलिए, आप बोलिए भाई साहब, आप हमें बोलने दो।
नौ साल से आंदोलन चल रहा, शिक्षा के मारे मार दिया, बच्चे नहीं पढ़ पाते।
सरकारी स्कूल में कोई बच्चा भेज के राजी नहीं है। आज अगर सरकारी स्कूलों का भी निजीकरण हो जाए, मैं आपको बता रहा हूँ, कभी छोटे बच्चे थे ना, डीटीसी बस रुकती नहीं थी, लेकिन क्यों नहीं, सरकारी आदमी सरकारी तनख्वाह में, उसके मन में एक वहम रहता था तू तो सरकारी है, उसके मन में सिर्फ एक वहम रहता तू तो सरकारी ड्राइवर, सरकार तुझे तनख्वाह देगी, तुझे छुट्टी तेरे को जवाब
शिक्षा गरीब आदमी के हाथ से छीनने छीनने का प्लान है।
ये तो कह रहे हैं कि दिल्ली में कैसे बदल दिया आम आदमी पार्टी ने सरकारी स्कूलों का।
देनी है। अरे भाई साहब क्या बदल दिया, कुछ नहीं बदला। 200 यूनिट फ्री देके आप जी सुनो, इन ऑटो वालों से पूछिए जिसको ग्रीन टैक्स के नाम पे लूटा जा रहा है। 200 रुपए की बिजली फ्री देके 1400 रुपए का बिल काट रहे हैं आप। अगर दिल्ली यहाँ से कोई आपको एक टेबल भी छोड़ना ना, 500 रुपए का टेबल है, दिल्ली जाके 1900 रुपए में पड़ेगा जाके।
नहीं, ये बताइए, ये जनता से कह रहे हैं कि सब बेच दिया आपने, बेचने पर
बेचने को इनकी अपना दिमाग है, ये बेचना बता रहे हैं सुविधा के लिए। प्राइवेट घाटे जो होते हैं ना, आज एयर इंडिया बिकाऊ है सिर्फ कांग्रेस के और इन ऐसे लोगों की वजह से। एयर जितने हमारे सरकारी तंत्र बिकाऊ है उनकी हालत देनी थी।
उन्होंने बनाया क्या है देश में, एक गिना तो दो, कोई एम्स बनाया हो, सड़क
अरे आपको क्या पता, आपके कानों में क्या रुई है, राफेल विमान जब यहाँ इंडिया में उतरता है आपको दिखाई नहीं देता।
राफेल में दलाली कितनी खाई है वो बताओ ना।
अरे कोई दलाली की बात कर रहे हो? राफेल विमान हिंदुस्तान की पहली वो है, यानी आज तक आपने देखा होगा बोफोर्स।
लोकसभा में बहस नहीं होने मैं कह रहा हूँ राफेल ने क्या हम तो स्कूल बनाएंगे, अस्पताल स्कूल अस्पताल गरीब लोगों के लिए, पिचासी पिचासी प्रतिशत लोगों के लिए।
आप क्या, आप क्या, अगर आप, आप, अगर आप सत्ता में आते हैं आप क्या बनाएंगे? किसके लिए स्कूल बनाएंगे? एससी एसटी के लिए, एससी एसटी के लिए, एससी एसटी दलित पिछड़ा के लिए।
ये जो ये जो नहीं, वो तो वो तो ये बना ही रहे हैं उनके लिए प्राइवेट।
पचासी प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत क्या करें, राज्य छोड़ के चले जाएं? आप सत्ता में आ जाएंगे, आप बनाएंगे तो पंद्रह परसेंट का क्या करना है?
पिचासी परसेंट को प्राथमिकता पर रखेंगे,
अच्छा, अच्छा, एससी एसटी को आप पहले रखेंगे, वो आपके स्कूल में पहले आ
S C S T OBC और माइनॉरिटी इनके है जी, उनके तो ऑलरेडी ऐसा।
अच्छा, और जो सवर्ण क्या करें, सवर्ण क्या करें, राज्य छोड़ के चले जाएं। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। आप ये बताइए, तो सीधे तौर पर कह रहे हैं कि एससी एसटी इन सबको आगे रखेंगे, पिछड़ा को आगे रखेंगे, ये स्कूल में जाएंगे, पंद्रह परसेंट का वो कह रहे हैं कि वो देखें अपना। आपके दिमाग में तो ऐसा कुछ नहीं चल रहा है, बिजली के अलावा, पानी देने के अलावा।
पूरी बात सुन लीजिए। अभी हमारी दिल्ली सरकार ने राष्ट्रभक्ति योजना
आप उत्तर प्रदेश की बात करता हूं, दिल्ली सरकार पे क्यों चले जाते हैं? कहाँ दो करोड़, कहाँ तेईस करोड़, कैसे बातचीत होगी?
दे तेईस करोड़ है, साढ़े पाँच लाख का यहाँ पर बजट भी है। अगर आप एवरेज निकालेंगे एक एक व्यक्ति पे साढ़े सत्ताईस हज़ार रुपये का यहाँ बजट है, जबकि दिल्ली में वो तेईस हज़ार रुपये का बजट है एक व्यक्ति पे। आप निकाल के दिखा देता हूँ, साढ़े पाँच लाख करोड़ रुपए में बीस करोड़ की जनता में साढ़े सत्ताईस हज़ार रुपये आते हैं और पचास हज़ार पे दो ढाई करोड़
आप बीस रुपया खर्च करना जानते हैं, आपके हाथ में सौ रुपया पकड़ा दूंगा, खर्च कर पाएंगे? कैसे भरोसा करें?
खर्च कर पाएंगे। जिसके पास दिमाग होगा वही तो खर्च करेगा।
दिमाग है आपके पास?
बिल्कुल दिमाग है, तभी तो दिल्ली सुधरी। कैसे सुधरी?
सुधर गई।
पूरे विश्व में कैसे शिक्षा सुधर गई, स्वास्थ्य सुधर गया, सड़क
अभी पानी बोल दूंगा सड़कों पर भर गया तो एमसीडी एमसीडी करने लगेंगे।
बिल्कुल एमसीडी के है, इस बार वो भी साफ हो जाएगी।
अभी अभी यहां पर कानून व्यवस्था की बात कर लूंगा तो बीजेपी बीजेपी करने लगेंगे।
इस इस बार एमसीडी भी वहाँ वहाँ से साफ है। इसके बाद देखो पानी भी नहीं भरेगा। बीजेपी बीजेपी से जैसे ही एमसीडी आएगी ना।
कान पक गए ये सुनते सुनते कि पानी नहीं भरेगा, पानी हर बार भर जाता है, स्विमिंग पूल की व्यवस्था फ्री में कर देते हैं। आपके पास जब भी आता हूं आप मंद मंद मुस्कुराने लगते हैं, लेकिन ये बताइए, मन में कहीं भी जरा सी भी शंका है कि इस तरीके की शंका है कि जमानत ना जब्त हो जाए या कुछ बचेगा कि ना बचेगा, कि इक्का दुक्का सीट आ भी जाएगी, क्या लग रहा है मन में?
जब रण में जो योद्धा उतरता है ना, तो वो ये नहीं देखता कि भाई हार होगी या जीत होगी, वो अपने पूरे संघर्ष के साथ लड़ता है। और हम पूरे संघर्ष के साथ लड़ेंगे। उसमें जनता जनार्दन अगर हमें स्वीकार करती है तो हम उनके जो वायदे हैं उन्हें
वो तो कह रहे हैं सत्तर साल में कुछ किया होता तो स्वीकार कर लेते, अब वो तो मना कर रहे हैं।
सत्तर साल में क्या जो देश बना है, क्या अब अपने आप बन गया था या जनता ने स्वयं बना दिया था? जो हमारे विकास कार्य थे। अरे जब देश आज़ाद हुआ था उस टाइम परिस्थितियाँ देखे ना, ये लोग तो चापलूस थे अंग्रेजों के। उस टाइम की परिस्थितियों के हिसाब से देखो, देश की परिस्थिति इतनी खराब थी। मैं नब्बे के दशक तक बताता हूँ, मैंने अपनी आंखों से देखा है।
इतिहास का रोना रोते रहे, इतिहास का रोना रोते रहे या वर्तमान की बात करें, भविष्य की बात करें?
इतिहास से ही आप शिक्षा ले सकते हैं और उसी से आप आगे बढ़ सकते हैं। हमारे लोगों ने काम कैसे नहीं किया? स्वयं
इतिहास से शिक्षा लेके ये इतिहास से इतिहास से इतिहास से शिक्षा लेके इतिहास से शिक्षा लेके इमरजेंसी लगा दे, इतिहास से शिक्षा लेके इमरजेंसी लगा दे। हमारे साथ एक और भैया बैठे हुए हैं, इनसे बातचीत करेंगे। ये बताइए, चार पार्टियां आपके सामने है, कुर्सी पर विराजमान है, चारों को कुर्सी ही चाहिए। आपको क्या लगता है कि ये एक तो भाई साहब जो बीच में बैठे हैं ये तो सत्ता में है, ठीक है, पूरा चला रहे हैं, राज्य भी चला रहे हैं, सेंटर भी चला रहे हैं, बाकी वो भाई साहब बैठे हैं वो सत्तर सालों से कह रहे हैं हमने बहुत बढ़िया बढ़िया काम किया इसलिए हमको दोबारा ले आओ। ये भाई साहब हैं, ये छोटे दल के हैं, इनका काम दो ही है, या तो किसी तरीके से वोट मार लें, वोट काट लें। एक वो भाई साहब बैठे हैं, वो मुफ्त का सब कुछ बांटते हैं। आप आम जनता के तौर पर किसको कहाँ देख रहे हैं?
देखिए, पहली बात तो मैं बताऊँ, फिलहाल में मैं नोटा में बैठा हूँ, फिलहाल में मैं नोटा में बैठा हूँ, नहीं समझा आपने, मैं किसी के साथ भी नहीं हूँ। दूसरी बात, कुछ बात कहूँगा तो बीच में रोकना मत, नहीं कि मैं मोदी जी के जी के बारे में एक बात कहना चाहूँगा फिलहाल में, बाद में किसी का शेर बात बताऊँगा, पहले तो शेर सुन लो। झूठों ने झूठों से कहा, झूठे ने झूठों से कहा सच बोलो। अरे भाई, सरकारी ऐलान हुआ है, सच बोलो। वहाँ तो ये है, सात साल के अंदर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुई मोदी जी की, यानी किसी के सवाल मन की बात करके बात खत्म कर दी। दूसरी बात, मैं एक बहुत मुद्दा बता रहा हूँ, क्या गैस ऑक्सीजन के बिना लोग नहीं मरे? ऑक्सीजन के बिना वो लोग नहीं मरे, लेकिन मोदी जी कह रहे हैं कि एक भी आदमी ऑक्सीजन के बिना नहीं मरा, एक भी आदमी नहीं मरा। क्या सबको ऑक्सीजन के बिना नहीं मरा?
ऐसा मोदी जी ने कहाँ कहा?
मोदी जी ने कहा है, क्या बात करें, पिछले प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा नहीं था मोदी जी ने कि एक भी आदमी नहीं मरा बिना गैस।
उन्होंने कहा कि राज्य ने आंकड़े नहीं दिए कि कितने लोगों की मौत हुई है।
यानी यानी मतलब मोदी जी को आंकड़े पता नहीं, मोदी जी को ये मालूम नहीं है।
राज्य आंकड़े देता है ना, तो वो आंकड़े नहीं दिए, वो ये कह रहे हैं।
तो राजनाथ सिंह ये कह रहे हैं कि हमारे अंदर चीन पाँच किलोमीटर अंदर आ गया। राजनाथ सिंह यानी गृह मंत्री, क्या रक्षा मंत्री कह रहे हैं कि चीन हमारे अंदर पाँच किलोमीटर आ गया। हमारे प्रधान सेवक कह रहे हैं ना हमारे पास कोई आया है ना हम किसी के पास गए। किस बात का है?
आप किसकी सुनते हैं, किसकी मानते हैं आप?
मैं किसी की नहीं मानता,
तो फिर आपको ये जानकारी कैसे मिली, कहाँ पढ़ा आपने?
मैं पढ़ता हूँ ना, देखता हूँ ना, कहाँ पढ़ा है, क्या बात कर रहे हैं। इसका मतलब आप पत्रकारिता किसके लिए कर रहे हैं? सॉरी, एडिट नहीं होनी चाहिए किसी पार्टी। भाई मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, पत्रिका पत्रिक पत्र पत्रकारिता निष्पक्ष होनी चाहिए, किसी पार्टी के लिए नहीं होनी चाहिए।
मैं वही तो पूछ रहा हूँ, आप कहाँ से पढ़ रहे हैं?
मैं पढ़ नहीं, मैं पढ़ू नहीं, सीनियर सिटीजन यार, मुझे तो मतलब मैं तो सीनियर सिटीजन हूँ।
चलिए ठीक है, इन पर आते हैं, इन पर आते हैं। कांग्रेस का बताइए, कांग्रेस सबके बारे में आप बता रहे हैं, कांग्रेस का भी बताइए।
नहीं, कांग्रेस का अभी मैं तय नहीं कर पा रहा हूँ, क्यों कांग्रेस यहाँ आके वैसे के वैसे जाके पिट पिटा के जैसे कि पहले जाती रही है। आम आदमी वाली पार्टी वाले ने दिल्ली में तीन बार पटकी पटकी दे दी है, यहाँ ये प्रयास करेंगे। हालांकि सहानुभूति उनके साथ मेरी बिल्कुल नहीं है, मैं लेकिन पटकी देंगे, सहानुभूति नहीं है, क्योंकि मैं अभी नोटा में हूँ, तुम्हारे साथ भी ना हूँ, हंसो मत ना, तुम्हारे साथ भी ना हूँ और उनके साथ भी ना हूँ। नहीं सुनो, और ये बीच वाले जो बैठे हैं ना महेश शर्मा जी के साथ, इनके भी ना साथ ना हूँ। मैं तो सिर्फ सच्चाई के साथ हूँ, झूठ नहीं। जो आदमी झूठ बोल के अब करेगा, जो, जो आदमी झूठ बोलेगा वो मेरे लिए
ठीक है, अब इनकी भी सुन लेते हैं। जी जी जी
नोटा भाई, नोटा भाई, जिस तरह की आपने टी शर्ट पहनी है ना, इसे नोएडा और ग्रेटर नोएडा में बीस टॉयलेट तो पिंक टॉयलेट बने, जहां मातृशक्ति अपने बच्चे को दूध भी पिला सकती है, अपनी पैड भी बदल सकती है और अपना विश्राम भी कर सकती है। ये सिर्फ भाजपा की योगी सरकार में बता रहा हूँ। दो सौ
तीन मिनट के लिए लगा देता हूँ मैं आपकी, ये तीन मिनट के लिए लगा देता हूँ।
जी जी जी
आप बिना पाकिस्तान के, बिना मुसलमान के, बिना तीन सौ सत्तर के बोल ही नहीं सकते। आपको सिर्फ यही चाहिए और कुछ चाहिए ही नहीं कि ये कर दिया वो कर दिया। गाय और बिचारों ने, रुक जाओ जी, खड़े होने दो। गाय और बिचारों ने कि साहब हमारी ये कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, गाय बिजार पूरे देश को बर्बाद कर रही है, उत्तर प्रदेश को तो निश्चित बर्बाद कर रही है। गाँवों के अंदर जाके देखो, यहाँ अभी हमारे जैन साहब अभी आज आ, पर कल की बात है, उठाओ के पटक दे रहे, समझे जी। और एक और है, है जी,
ठीक है, ये भी ये भी कुछ कहना चाहते हैं, इनसे ही बातचीत कर लेते हैं। जी बताइए, क्या कह रहे हैं आप, उनका क्या काउंटर?
जी सर, मैं ये कह रहा हूँ, जो गायों की बात कर रहे हैं, अथॉरिटी ने सुविधा बना तो रखी है, गौशाला बना रखी है, वहाँ पे जाके उनको छोड़ रहे हैं, लेके यहाँ के लेके जा रहे हैं।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब मैं एक बात पर आता हूँ। आपने बोला कि गाँव जो है वो सड़कों पर भटक रही है, उनका कोई देखभाल नहीं कर रहे। आपने नागरिक के तौर पर कितनी बार ये गौशाला की बात करें, गौशाला में आपने शिकायत की?
ये सारे के सारे गौशाला वाले हैं, शिकायत करने वाले।
ठीक है, आप गौशाला, ठीक है, आप बताइए,
मैं हरिंदर भाटी, सामाजिक कार्यकर्ता, लगातार समाज के हित में कार्य करता रहता हूँ और सरकार किसी की भी आए मैं उसकी परवाह नहीं करता। मैं लगातार अपना काम करता रहता हूँ। मैं प्राधिकरण में भी शिकायत करता हूँ कि यहाँ पे इस गाय की आंख में चोट लगी है, इसको गौशाला ले जाइए। कई गाय कई गाय गौशाला में मर गई थी, मैंने उसकी आवाज़ उठाई थी।
नहीं सुनाई होती।
उसके बाद में प्राधिकरण की तरफ से वहाँ पे गायन के लिए गद्दा और जो खाने पीने की जो व्यवस्था है वो बढ़िया तरीका से बहुत ही बेहतर की गई थी। इस चीज़ से मुझे खुशी हुई कि मैंने कोई आवाज़ उठाई और वो आवाज़ सरकार तक पहुंची और उसको जो है वहाँ पे।
भैया समस्या का समाधान तो यही हो गया। इन्होंने कहा कि मैंने शिकायत की और व्यवस्था बहुत बढ़िया रही। आपने शिकायत नहीं करी, ये समस्या रही,
ये शिकायत हमारी इधर पहुंचती है। और एक बात और है, नहीं नहीं, एक, एक मेरी, मेरी बात, समस्या का समाधान क्या होगा?
तो समस्या का समाधान तो हो गया।
पचास अभी गिनवा लो इसी सेक्टर के अंदर ही, और खेतों में नहीं,
नहीं, इन्होंने देखिए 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 शिकायत, आपने कहा कि गाय सड़कों पर घूमती है, उन्होंने कहा गाय सड़क पर घूम रही थी, मैंने शिकायत की, बड़ी अच्छी व्यवस्था हुई, तो समाधान तो हुआ। जी आप बता रहे थे कुछ, आप सड़कों पर बता रहे थे कि किस तरीके से जब भी गाय जो है उनके लिए व्यवस्थाएं की गई हैं, गौशाला है, जानकारी की कमी है, इस पर क्या कह रहे थे आप?
सर मैं ये कह रहा था, जो गाय हैं, गाय को यहाँ पे गौशाला है, गौशाला में ले जाते हैं और हमारे हमारे हिंदू धर्म में सभी घर में गाय के लिए पहली रोटी निकालते हैं और गाय भी गाय को देते हैं हम, तो ये गाय भी ज़रूरी है। ऐसा नहीं है गाय से हमें नुकसान हो रहा है, गाय भी हमें गौ माता के हम सुबह दर्शन करते हैं, अच्छी बात है।
ठीक है, आपने बहुत अच्छी बात कही। एक बात बताइए, बीजेपी को आपको लगता है कि राम मंदिर बनने जा रहा है, 370 हट गई है, जो बड़े बड़े मुद्दे हैं, जो ठोस मुद्दे हैं, इनको लेकर बीजेपी को यहाँ कुछ फायदा मिल सकता है? या फिर आप स्थानीय लेवल पर जब देखते हैं कि आपका जो स्थानीय नेता है वो कैसा है, जो स्थानीय प्रत्याशी है वो कैसा है, या फिर आप ये देखकर वोट देंगे कि 370 हटी है, राम मंदिर बनने जा रहा है, जो सबसे बड़े मुद्दे हैं?
ना तो भैया देखो मेरी बात सुनना, कोई खाने को दे रहे हैं यहाँ पे, ठीक है ना? खुद खाएंगे, खुद कमाएंगे, खुद खाएंगे, पहली बात। अगर धर्म के नाम पर राजनीति कोई भी पार्टी करती है मैं उसके साथ नहीं हूँ। दूसरी बात, तीन सौ सत्तर, तीन सौ सत्तर हट-, हटाती अच्छी बात है, लेकिन 370 खाने को तो देगी नहीं हमें, खाने को देगी नहीं। सबसे पहले रोजगार, जो हमारे युवा वर्ग है उनके लिए रोजगार, यहाँ पे कंपनी खोली जाए, उद्योग लगाए जाए, ठीक है। जो लोकल यहाँ के स्थानीय लोग हैं जो अपनी ज़मीन दे चुके हैं यमुना अथॉरिटी में या नोएडा ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी में, नोएडा अथॉरिटी में, सबसे पहले यहाँ उद्योग स्थापित किए जाए। पार्टी वर्क की मैं बात नहीं करूँगा, सभी पार्टी मेरे लिए समान है, पर लेकिन जो काम करेगी उसे वोट दिए जाएगी।
अच्छा, आप कह रहे हैं कि काम पर वोट मिलेगा। आप चारों से मैंने बात करी, बड़ी चौंकाने वाली बात है कि किसी ने भी काम को लेकर जिक्र नहीं किया कि हम काम की बात करेंगे, विकास की बात करेंगे।
आपने वो जिक्र नहीं किया, क्यों नहीं किया?
मैं तो पहले से कह रहा हूँ कि भाई काम के ऊपर ही हमारे तो हमारा तो सिस्टम रहा वो टोटली काम के ऊपर रहा है। हमारे मनमोहन सिंह जी थे, वर्ल्ड लेवल के अर्थशास्त्री थे, आप देखो इकोनॉमी की कहाँ से कहाँ पहुँचा दी, इन्होंने क्या किया है, आज हालात देखो आप, जनता त्राहिमाम मचा रही है बिल्कुल।
ठीक है, आप काम को लेकर मैं आ रहा हूँ, एक काम पर ही टेक ले रहा हूँ। हाँ,
बिल्कुल, हमारी तो पार्टी ही काम के लिए बनी हुई है। शिक्षा है, स्वास्थ्य है, बिजली है, पानी है, विधवाओं को पेंशन है, सड़क है, और जो सुरक्षा के लिए जो उपकरण लगने हैं वो हैं। इसके अलावा जो धर्म के लिए भी हमारी पार्टी ने मन, मंदिर से लेकर के क्या क्या नहीं, वो, वो मस्जिद भी बनवाएगी, मंदिर भी बनवाएगी, गुरुद्वारे भी बनवाएगी, सभी बनवाएगी।
मंदिर बनवाने जा रही है, मस्जिद नहीं बनवाएगी? ठीक है, आप
फिर ये कहेंगे कि आरोप लगाते हैं, ये मौलवियों की तनख्वाह तो तय कर देंगे लेकिन पुजारियों का मंदिर तोड़वा देंगे, इनका ये काम है। लेकिन अरे भाई साहब, दिल्ली में हनुमान मंदिर तोड़ दिया तुमने, तुम बात कर रहे हो। अब मैं बताता हूँ आपको जो आप मेन बात पूछना चाह रहे हैं विकास की, industrial hub greater Noida Noida, आपने कल आपके
नहीं, मैंने इसलिए पूछा, मैं आपको एक मिनट एक मिनट टोक दूं, मैं इसलिए पूछा क्योंकि जाति पर बात हो गई, इन्होंने आप पर धर्म के आरोप लगा दिए, वो सब बातें हो गई, लेकिन काम को लेकर बात नहीं।
काम की तो बताने जा रहा हूँ मैं भाई साहब। इंडस्ट्रियल हब सबसे ज़्यादा निवेश पूरे उत्तर प्रदेश में हुआ तो नोएडा में हुआ। अगर क्षेत्र की बात करो, इंडस्ट्रियल हब एक सौ चौवन, एक सौ तिरपन सेक्टर नोएडा में बसे हैं, जहाँ पे आपकी टीसीएस कंपनी है, पेटीएम है। मैं ऐसी पचासियों कंपनी बता दूंगा जो हमारे dadri vidhansabha के क्षेत्र में सेक्टर एक सौ चौवन नोएडा में बसी हैं। और आप यहाँ ग्रेटर नोएडा वासियों से पूछ लो। और हमारे माननीय विधायक मास्टर तेजपाल नागर जी ने एक क्लोज जारी किया है, जो प्लॉट अलॉट होगा अथॉरिटी का इंडस्ट्री के लिए, उसमें क्षेत्रीय युवाओं को 40% रोजगार मिलेगा, तभी वो प्लॉट इंडस्ट्री के लिए मिलेगा। यही हमारे माननीय सांसद जी जिन्होंने क्षेत्र, ये क्षेत्र की बात कर रहे हैं, आप सोच रहे हो एयरपोर्ट, जेवर का एयरपोर्ट दुनिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट है, ये किसकी उपलब्धि है बताइए आप?
ठीक है, जातिगत से हटके आपको कुछ समझ में आता है, शिक्षा का समझ में आता है,
शिक्षा स्वास्थ्य, शिक्षा स्वास्थ्य, नारी नारी सम्मान, न्याय, सुरक्षा, इन तमाम चीज़ों पे आज़ाद समाज पार्टी पावर में आते काम करेगी।
किनके लिए? ये आपके साथ तो यही समस्या हो जाती है, मुझे पूछना पड़ता है किनके लिए।
नहीं, अब अभी आप जो कानून व्यवस्था की बात
आप जल्दी से एक लाइन में बोलिए, एस सी एस टी पिछड़ा,
नहीं, सबके लिए काम करेंगे वो, सबके लिए वो भी
आप बोलने ही वाले थे जी।
एक मिनट, कुछ शब्द ऐसे हैं जो तोल मोल के बोलने चाहिए। ये जो एयरपोर्ट की बात है ना, मैं मायावती बहन के साथ नहीं हूँ, लेकिन वो प्लान उनका था।
आपका नाम क्या है?
मैं राधेश्याम अकेला, राधेश्याम अकेला।
जी बताइए बताइए बताइए।
नहीं नहीं, वो प्लान जो ना एयरपोर्ट वाला, वो मायावती का प्लान था, था या नहीं था? कागजन
ठीक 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 ठीक।
आग सुनो मेरी बात, आगरे तक की जमीन को बेच के बहन जी चली गई जेपी गौड़ को। आप कह रहे हैं एयरपोर्ट का प्लान था, फिल्म सिटी।
मायावती जी को लेकर थोड़ा दिल में आपके नरमी दिख रही है।
ना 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 ना, नरमी कतई नहीं है। नरमी जिस पे बोला ना जाता हो, पढ़ा ना जाता हो, उसके साथ नरम नहीं हूँ।
जी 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 जी।
एक बात बताओ, आपके पास क्या प्रूफ है मायावती ने बनवाया जेवर एयरपोर्ट?
बनवाने का नहीं है, बनवाने का नहीं करा मैं, बनवाने का नहीं, ऐलान करने का। मायावती ने ऐलान किया था।
अभी आपने एयरपोर्ट
क्या नहीं, एक बार यही ईमानदार से बोलो,
काम होते हैं क्या? ऐलान करने से काम होते हैं क्या?
नहीं नहीं नहीं, आप ये बताइए, आपने कहा कि उन मायावती जी ने बनवाया था, उसका बताइए।
ऐलान हुआ था नहीं हुआ?
ठीक है ठीक है कहीं इधर भी आ जाते हैं। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
सपा सरकार पे तो आज तक भी एयरपोर्ट नहीं बना, बीजेपी ने बना तो दिया कम से कम।
सपा और बीएसपी शासनकाल में तो यहाँ पे जितनी भी फैक्ट्रियाँ लगी हुई थी उसके कितने वो बंद हुई हैं, भग गए हैं वो यहाँ से सब।
ठीक है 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 आप बताइए एयरपोर्ट का जिक्र अभी रुकिए, थोड़ी देर रुक जाइए, थोड़ी देर रुक जाइए। इन्होंने तो सीधे कह दिया कि मायावती की सरकार भी बन गया, लेकिन जनता ही तो सच बताएगी।
शब्द मत तोड़िए। मैंने कहा मायावती ने ऐलान किया था इसका एयरपोर्ट का।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है
ऐलान मायावती, ऐलान मायावती जी ने किया था। और बड़ी बात यह है, भारतीय जनता पार्टी सात साल से
ठीक है ठीक है ठीक है। अरे भैया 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 एक मिनट सुनिए, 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 एक मिनट, एक मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए।
नोटा खड़ा इधर।
नोटा कैसे हो सकते हैं?
मैं कहता हूं, मैं कहता हूं आने वाले दस सालों में इनके भैया के पास पांच कारें होंगी, ये मैंने ऐलान कर दिया, ठीक है, ऐलान कर दिया, बात खत्म। अब इनके पास होंगी नहीं होंगी वो ये जाने, ठीक है।
नो, नोटा वाले बंदे ये कैसे बोल रहे हैं, मायावती का नाम क्यों ले रहे हैं? अगर नोटा से हैं तो फिर कोई सी पार्टी के लिए मत बोलो। कहीं शुभकामनाएं दे रहे हैं, कहीं एयरपोर्ट का ऐलान कर, बिना रोटी खाए, मेरी बात सुनो, बिना
आपकी जेब में कहीं मायावती का फोटो है?
नहीं नहीं, एक मिनट बात।
ठीक है, खत्म करते हैं। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। यहाँ पर कुछ हमारे साथ महिलाएं भी हैं, इनसे भी बात करेंगे। ये बताइए, बीजेपी जो है वो सीधे तौर पर कहती है कि महिला सुरक्षा को लेकर हमने बहुत काम किया है, आज रात में भी महिलाएं जो है सुरक्षित रूप से घूम सकती हैं। वहीं सपा की सरकार में ये सब नहीं हो पाता था, सपा की सरकार में गुंडागर्दी बहुत ज़्यादा थी। इससे आप कितनी ज़्यादा उससे वाकिफ हैं?
मैं वाकिफ़ हूँ, मैं एक वर्किंग वोमेन हूँ और मैं एक कैटरिंग का बिजनेस करती हूँ। मैं रात को 11, 12, 1 बजे तक अकेले आती हूँ, वो भी बाई ऑटो। तो इस बात को मैं स्पष्ट बोल सकती हूँ कि भाजपा की इसमें औरत सुरक्षित है। उस वक्त नहीं थी, उस वक्त बहुत लूट मार थी। हमारे गली के कॉर्नर्स पे ही चैन इस तरह खींची जाती थी कि हम लोग पहनना ही बंद कर दिया था। मैं पंद्रह साल से ग्रेटर नोएडा में रह रही हूँ।
तो महिला सुरक्षा है, आप मान रही हैं कि बीजेपी सरकार में सुरक्षा बढ़ी है?
हाँ, सुरक्षा बड़ी है।
ये चार प्रवक्ता बैठे हुए हैं, चार प्रवक्ता, ये दोनों बड़े शालीन हैं। आप दोनों के लिए, इन दोनों के लिए, आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के लिए, हालांकि मैं आपके साथ नहीं हूँ। और और अरे मेरी बात तो सुन, मेरी, मेरी मैंने मजा नहीं, मैंने उन्हें
आपके पास धरा क्या है जो बार बार आप कह दो मैं आपके साथ नहीं हूँ, पार्टी आपके पास
शालीनता जो है, शालीनता जो है नेताओं का और प्रवक्ताओं के लिए अच्छी बात नहीं है, ठीक है।
जैसे ये
उनको अपनी आवाज बुलंद रखनी चाहिए, आवाज रखनी चाहिए, आवाज बुलंद रखनी चाहिए, बेहतर चीज है, ये अच्छी चीज है।
रख रहा हूँ ना, ये संबित पात्रा की तरह बोलने नहीं दे रहे ये, और ये नहीं, ये संबित पात्रा की तरह बोलने दे रहे, और ये बेचारे मजबूर है इस टाइम।
ये पता है आवाज इससे जाती है, आपके मुंह पे, आप बोलिए,
नहीं नहीं, मैं बोल रहा हूँ ना, ये संबित पात्रा की तरह बोलने नहीं, मैं बात नहीं, नहीं माहौल बन गया ना, वो शालीनता से बात कर रहे हैं, लेकिन ये बोलने नहीं देते सामने वाले को, बोलने देते सामने वाले को।
आप बोलिए, बात बोलिए, आप माहौल बना रहे हैं, बात बोलिए, आप बात रखिए, माहौल मत बनाइए, बात बताइए क्या है मुद्दा, क्या है,
मुद्दा इस टाइम, मुद्दा तो ये भीड़ दिखाई दे रही है, कितना मुद्दा है।
कुछ बोलना है आपको?
नहीं नहीं, अब अब आप बोलो।
चलिए ठीक है, आप पर आ रहा हूँ। आप ये बताइए, आपकी सबसे बड़ी समस्या ये आ रही है कि चंद्रशेखर आजाद को तो हर कोई जानता है, लेकिन इसके अलावा अगर आप कोई मंडल पर भी आदमी खड़ा कर देते हैं, प्रदेश अध्यक्ष भी किसी को बनाने की कोशिश करते हैं, कौन बनेगा, कैसे बनेगा? सिर्फ एक व्यक्ति के सहारे तो पूरी पार्टी नहीं खींच सकते ना।
एक साल पुरानी पार्टी है अभी, संगठन पूरे प्रदेश में बन चुका और पूरे प्रदेश में मैं राजस्थान का भी प्रभारी हूँ। राजस्थान में भी आप रिजल्ट देखेंगे, अभी जिला पंचायत के चुनाव में भी वहाँ छः जिलों में चुनाव हुआ, वहाँ रिजल्ट आए हैं। तो सब जगह धीरे धीरे अभी सेकंड जो लीडरशिप है वो हमारी तैयार हो रही है।
ठीक है, आपको ऐसा क्यों लगता है कि मायावती का जो कोर वोटर है वो आप छीन पाएंगे?
नहीं, मायावती के कोर वोटर से ही थोड़ी ना, हम तो पूरे पिचासी प्रतिशत लोगों का प्रतिनिधित्व करेंगे और उन लोगों को जो दबे कुचले शोषित लोग हैं, उन लोगों को जो चाहे वो किसान है जो बॉर्डर पे बैठे हैं, जो तीन खेती कानून, भाई साहब मैं कह रहा हूँ ये पढ़े लिखे लोग हैं, इनसे पूछो ना एमआरपी क्यों खत्म की गई है, आवश्यक वस्तु अधिनियम को क्यों खत्म किया गया है।
ये तो बिल्कुल आपको लेकर बिल्कुल चिंतित है ही नहीं, आपको लेकर परेशानी नहीं दिख रहे। अच्छा ठीक है, एक बार मैं आपकी आपकी बात को थोड़ा क्लैरिटी दे देता हूँ, कुछ किसी किसी से मैं बात कर लेता हूँ, आप, आपकी बातों को क्लैरिटी दे देता हूँ। ये आजाद समाज पार्टी के जो बैठे हुए हैं प्रवक्ता भाई साहब हमारे सामने, ये बार बार कह रहे हैं कि बीजेपी ने सब कुछ बेच दिया, सब कुछ बेच दिया, सब खत्म कर दिया। आम जनता इस चीज को कैसे एक्सेप्ट करती है, कैसे लेती है?
नहीं नहीं, उसमें कोई वो नहीं है को, कोई सत्ता जो आ रही है बीजेपी की आएगी, योगी और मोदी आएंगे और किसी का कुछ नहीं आएगा। बहुत गुंडागर्दी खत्म करी है, जो स्पष्टता है वो स्वच्छता वो आई है ये, और वो आगे भी आएगी और आगे तक भी आती रहेगी बीजेपी।
ये बताइए, ठीक है, योगी जी हो गए, मोदी जी हो गए, इनके बड़े चेहरे हो गए, इन लोगों को आप कहाँ देखते हैं? जैसे आजाद समाज पार्टी हुई, ओपी राजभर साहब की पार्टी हुई, जो छोटे छोटे जो दल है,
नहीं, विपक्ष तो होना चाहिए, हर हालत में होना चाहिए, उनका भी काम है, वो भी अपने काम में बिजी हैं, अपना काम उनका भी रहेगा, उनका भी वोटिंग का अधिकार है और वो सत्ता में भी आने में अपना लाइन में है, उनका भी कोई कमी नहीं।
ठीक है, आप कह रहे हैं डेमोक्रेसी के लिए बढ़िया है कि विपक्ष भी मजबूत रहे, ठीक है। आप बता रहे थे कुछ कि बेचने वाली बात को लेकर, ये बोल रहे हैं कि सब कुछ बेच दिया, इसको जनता कैसे लेती है, कैसे समझती है? ये सीधे सोचती है कि सब कुछ बेच दिया, या समझ जाती है कि ये डिप्लोमेसी, डिप्लोमेटिक बातें कर रहे हैं कुछ?
सर हम इसको बेचना नहीं समझते, ये निजीकरण है और ये बहुत अच्छा हो रहा है और ये देश के लिए बहुत ही अच्छा है। जैसे एसबीआई है, एसबीआई में आप चले जाइए कस्टमर बन के तो आपकी बिल्कुल भी रेस्पेक्ट नहीं है, काम नहीं करते वो लोग। निजीकरण होगा तो काम करेंगे वो, ये बहुत अच्छा है।
आपको सरकारी नौकरी अच्छी लगती है कि प्राइवेट नौकरी अच्छी लगती है?
मुझे तो दोनों ही अच्छी लगती है, मुझे तो दोनों ही अच्छी लगती
आप बताइए, निजीकरण हो जाएगा, अगर निजीकरण हो जाएगा तो सरकारी नौकरी कैसे मिलेगी, मलाई कैसे खाई जाएगी फिर?
है। सर काम भी तो नहीं करते ना लोग। अगर सरकारी नौकरियों मेरे जानने वाले ऐसे हैं जितने कि यहाँ पे हैं जो जल विभाग में हैं और महीनों से सालों से घर में लौट रहे हैं और सैलरी ले रहे हैं, ये कौन सा हुआ है काम है?
इसमें किसकी गलती है?
सरकार की, सरकार की ये पुरानी सरकारों की गलती थी ना, जो कांग्रेस थी कांग्रेस ने काम ही नहीं करा, तो ये आज आज बीजेपी अगर कर रही है तो सही कर रही है, ये इसमें गलत नहीं है कुछ भी, बिल्कुल भी गलत नहीं है हमारे उस मानना।
ठीक है, चलिए, तो निजीकरण को तो भैया देखो जनता ने बिल्कुल सही कह दिया कि बिल्कुल सही है।
सरकार काम नहीं ले पा रही ना उनसे, सरकार का निकम्मा बने यदि लोग निकम्मे। देखो इमरजेंसी इस देश में कलंक है, लेकिन इमरजेंसी के समय पे कैसे लोग दस दस बजे जो वहाँ ड्यूटी पे तैनात मिलते थे, कलंक बता रहा हूँ, नहीं कलंक बता रहा हूँ, हाँ लेकिन हाँ लेकिन इसलिए जोड़ा क्योंकि सरकारी उनकी बात का जवाब दे रहा हूँ मैं,
आप इमरजेंसी को एक बढ़िया बता रहे हैं, साथ बता रहे हैं, कलंक के साथ आपने कह दिया कि उस लेकिन लेकिन शब्द कैसे जोड़ दिया? ठीक है, आपको एक बात आता हूं, आजाद समाज पार्टी से हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पर आप तुरंत चले जाते हैं, संविधान उन्होंने लिखा तुरंत चले जाते हैं, लेकिन आप उसी के साथ इमरजेंसी जो सबसे बड़ा धब्बा है हमारे देश पे उस पर कलंक बोला, लेकिन लेकिन शब्द जोड़ दिया।
कलंक बोला ना मैंने, लेकिन इसलिए जोड़ा क्योंकि उस समय सरकार ने ये बताया कि टाइम पे आना पड़ेगा, जो टाइम पे नहीं आया वो सस्पेंड हुआ।
बड़ी समस्या, बड़ी समस्या, बड़ी समस्या है, बड़ी समस्या है। आप यहाँ पर एक हिपोक्रेट के तौर पर एक्सपोज कर दिया आपने खुद को। आप एक तरफ डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की बात करते हैं, संविधान की बात करते हैं, और तीसरे ही शब्द में आप क्या बोल रहे हैं कि इमरजेंसी कलंक है, लेकिन, लेकिन अगर मगर कुछ नहीं हो सकता।
मैं कह रहा हूँ संविधान की ही बात करूंगा, मैंने मैंने कहा कलंक।
जो चीज, जो चीज इस देश में, जो चीज इस देश में सबसे बड़ा कलंक हो, धब्बा हो, उसमें अगर मगर लेकिन जैसे शब्द की कोई गुंजाइश नहीं है। ठीक है,
हम भाई साहब का जवाब देना चाहते हैं। उन्होंने पूछ कहा कि सरकारी लोग काम नहीं करते हैं। आप दिल्ली में जाइए, सौ, मैं तो टीचर हूँ, प्राइवेट में पढ़ाता हूँ, ठीक है।
आप क्या काम करते हैं?
और दिल्ली में जितने भी सरकारी कार्यालय हैं,
अच्छा, आप शिक्षक हैं, आप कब ये राजनीति का मतलब कैसे चस्का लगा? मैं, मैं ये उत्सुकता के साथ जानना चाहता हूं कि एक शिक्षक को राजनीति में अगर जाना हो तो कौन सी पार्टी को चुनता है आज के तौर में?
बिल्कुल बिल्कुल, मैं बताना चाहता हूँ, मैं यहीं ग्रेटर नोएडा में हूँ।
आप कहाँ पे हैं शिक्षक? आप भाजपा में क्यों नहीं गए, सपा में क्यों नहीं गए, अगर आपके अंदर उत्सुकता थी?
देखिए, हम भाई साहब की बात बिल्कुल सही, अरे सुन तो लो, मैं, मैं आरएसएस में भी था, मैं भाजपा में भी था, मैं कांग्रेस में भी था, लेकिन अन्ना आंदोलन में इन तीनों को छोड़ करके शामिल हो गया। और आज
तो अन्ना जी तो, अन्ना जी ने तो मना कर दिया, अन्ना जी तो अब साथ में ही ना आम आदमी पार्टी के।
आप जब मुझे बात पूरे पूरी करने दीजिए और ऐसे लोगों को थोड़ा चुप कराइए, ऐसे लोग भी, ठीक है। अन्ना आंदोलन में शामिल हुआ और पार्टी में आ गया, तब से मैं पार्टी में ही हूँ। और भाई साहब का जवाब ये है कि सौ सरकारी सेवाओं की घर बैठे डिलीवरी है। सरकारी आदमी घर जा कर के ना आपकी जो भी समस्या है, आपके जो भी डॉक्यूमेंट घर डिलीवर करके आता है।
ठीक है, आप ये बताइए, मैं एक, एक चीज, एक
कह रहे हैं भाई साहब ने कि सरकारी आदमी काम नहीं करते, असल में जो इनकी सरकार है वही काम नहीं करती है।
ठीक है, मेरे को एक बड़ी, अ, अपने मन से एक पर्सनल लेवल पर सवाल आया। आपने कहा कि अन्ना आंदोलन के वक्त आप इन्फ्लुएंस हुए और आप पार्टी आपने ज्वाइन कर ली, आप आ गए। बाद में अन्ना जी तो चले गए, पार्टी तो अन्ना जी ने कोई बनाई ही नहीं थी, तो आप अन्ना जी के, अ, उस पर आए थे ना?
क्या, क्या है कि पार्टी से ही बदलाव आता है, आंदोलन से सिर्फ जागरूकता आती है। आंदोलन से जागरूकता आई और पार्टी बनी, इसीलिए दिल्ली में बदलाव आया। एक मॉडल बना, उसी मॉडल पे आज देखो गुजरात में मुख्यमंत्री बदल रहे हैं, पंजाब मुख्यमंत्री बदल रहे हैं, उत्तराखंड में बदल रहे हैं। अगर वो मॉडल न बनता, हम सिर्फ आंदोलन ही करते रहते तो आज खत्म हो जाती।
आपके पास दिल्ली का मॉडल है, शिक्षा का मॉडल।
बिल्कुल मॉडल है, सारा मॉडल है। और, और भाई साहब आप, आपको पता नहीं दिल्ली, अरे ऐसा है ना, ऐसा है कि मोदी जी क्या क्या कसम खाए हैं पता है आपको?
जी जी जी,
क्या क्या खाए हैं? पैंतीस रुपए में पेट्रोल, गैस, डीजल, और अपने आप जो है अब, अब हमें बोलना नहीं चाहिए किसको छोड़ के भागे हैं।
नहीं नहीं, इनकी बात कर रहा हूँ, इनके पास मॉडल है, ये शिक्षा का मॉडल। ये कह रहे हैं कि हमारा शिक्षा का जो दिल्ली का मॉडल है उसको लेकर हम यूपी में आ रहे हैं, तो लोगों के मन में आ सकता है कि हाँ भाई ऐसी शिक्षा अगर हमें यहाँ मिल गई जैसा ही दिल्ली में बताते हैं तो बेहतर होगा। उनके पास वो कह रहे हैं कि हम एस सी एस टी को इनको आगे बढ़ाएंगे, पिछड़ा को आगे बढ़ाएंगे। हाँ,
गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ा हूँ। हमारे टाइम में ये जो बीच में थोड़ा सा बदलाव आया, जो मॉडर्निटी बढ़ी, उसकी वजह से सर, सरकारी स्कूल डाउन चले गए। नहीं, मेरे, मेरे खुद पिताजी टीचर रहे हैं, बीच, बीच वाले एयरफोर्स में थे, सब मतलब सब शिक्षित रहे, सब गवर्नमेंट स्कूल में पढ़े। इसका मतलब ये थोड़ी गवर्नमेंट स्कूल अच्छे नहीं थे।
स्टूडेंट के तौर पर बताइए आप कितना समझते हैं? देखिए पार्टी जो है बीजेपी में है, वो सत्ता में है, ठीक है। आप शिक्षा को लेकर मैं आपसे बात करूंगा, ठीक है। शिक्षा को लेकर आप क्या मानते हैं कि पहले की सरकारों में और इस बार जो सरकार आई, कुछ व्यवस्थाओं में बदलाव देखने को मिला आपको?
हाँ, बहुत अच्छी शिक्षा चल रही है।
थोड़ा तेज बोलिए।
बहुत अच्छी शिक्षा व्यवस्था चल रही है वैसे तो।
बहुत अच्छी शिक्षा व्यवस्था है, ठीक है। इसके साथ ही जो है सुरक्षा को लेकर महिलाओं से तो मैं पूछ चुका हूँ, वो कह रही है कि ठीक सुरक्षा
वैसे भी बीजेपी सरकार बहुत अच्छी सरकार है, जो कहना साफ कहना है। जब से।
ठीक है, साफ कहना सुखी रहना, बीजेपी अच्छी सरकार है, ठीक है, डिस्कस कर दिया बातों को। अब ठीक है, ठीक है, ताली हो गया, हो गया, ठीक है, ठीक है।
वैसे बता मुझे बोल रहे हैं तो दो मिनट। बीजेपी सरकार क्यों अच्छी मैं बताता हूँ ना, पाँच रुपए में पाँच लाख तक का जीवन बीमा गरीब आदमी जिनकी बात कर रहे हैं ना, हम इनके हितैषी हैं, ये बता रहा हूँ, ये उन्हें ऐसा कर देंगे। सुनो, मरने के बाद की नहीं
क्या क्या क्या
नहीं, मरने के बाद की व्यवस्था करेंगे या तो ये इतिहास में जाएंगे, ये वर्तमान में जी नहीं सकते।
भाई साहब, सुनो, नहीं पता हेल्थ बीमा और लाइफ इंश्योरेंस की इन्हें पता ही नहीं है।
वो कह रहे हैं हेल्थ इंश्योरेंस लाइफ के बारे में आपको पता ही नहीं है
हाँ, मैं कह रहा हूँ खाने, खाने की व्यवस्था नहीं, अगले का इंतजाम कर दिया, खाने का इंतजाम नहीं है।
क्या? इन्होंने कहा शौचालय, ये, ये कह रहे हैं कि शौचालय बनाए क्यों जब इन्हें खाने की व्यवस्था नहीं करी।
मैं बताता हूँ ना क्यों बनाए भाई साहब, इनसे पूछो। सरकारी स्कूल में अगर सरकारी स्कूल में अगर कोई बहन हमारी हमारी बहन कोई अगर पढ़ने जाती थी ना, कम से कम उसको दो दो घंटे शौच के लिए इंतजार करना पड़ता था और एक दो
इनको कह रहे हैं खाने,
ठीक है, वो जवाब दे रहे हैं क्यों शौचालय बनाए।
मैं बता रहा हूँ ना, हमारे माननीय सांसद जी ने भी दिया था एक दिन कि उनकी सिस्टर उनके साथ अगर हम, मैं बता रहा हूँ, हमारे साथ भी अगर हमारी सिस्टर पढ़ने जाती थी भाई साहब, शौचालय घर से करके जाती थी और घर पे अगर मजबूरी में वहाँ करना पड़ जाए तो शौचालय की व्यवस्था
ठीक है, आपने एक्सेप्ट किया कि शौचालय बनवाए। आप जानते हैं इस देश में शौचालय ना होना कितनी बड़ी समस्या थी।
इन्हें क्या पता चौराहे पे आज सुनो, दो सौ
अगर आप इस चीज को एक्सेप्ट कर रहे हैं, आपने एक्सेप्ट किया
आप, आप उस पर, आप उस पर जाओगे तो फिर जो कृषि, कृषि वैज्ञानिक होगा,
नहीं, शौचालय की बात हुई ना अभी, आपने शौचालय को एक्सेप्ट किया, उसको मैंने बताया।
जो पुरानी, पुरानी व्यवस्था है आप उसे उस पर चले जाओ ना, वहाँ जो खेतों में जब जाते थे उसको कर लो ना, फिर जा सुरक्षा की बात करो, बात सुरक्षा की कर रहे हो।
नहीं नहीं, मैं कर लूंगा, कर लूंगा,
मनीषा, मनीषा का जो बलात्कार कांड हुआ, जो ज-, रात के अंधेरे में जला के मार दी, अभी जो मनीष गुप्ता को वहाँ मार दिया गोरखपुर में, ये जो काम पहले गुंडे कर रहे थे वो काम आज उत्तर प्रदेश की पुलिस कर रही है और योगी सरकार कर रही है।
ठीक है जी।
ये नौबत, ये नौबत क्यों आई जो उनके मर्डर हुए हैं? कहीं ना कहीं सरकार का भय खत्म है। अगर किसी के मरने के बाद आप उसके एक्शन ले रहे हो या कुछ जेल हो रही है, सजा हो रही है, वो नौबत क्यों आई बीजेपी सरकार की? अगर भय खत्म है तो फिर योगी सरकार क्या कर रही है? फिर बात गायों की सुन लो, ये गौशाला बनाई जा रही है, कितनी गाय मरी हुई है खबर नहीं चली है? कहाँ अन्न मिला है वहाँ, कहाँ कहाँ चारा मिला है वहाँ, कौन उसके नाम पे भी धांधली हो रही है। लोग पर्ची कटवाते घूम रहे हैं, ग्यारह सौ इक्कीस, इक्कीस सौ की पर्ची कटवा ली, पाँच सौ रुपये दे दिए, कितने गायों का पेट भरेगा?
क्यों भैया, ये तो कह रहे हैं गायें जो है वो मर रही हैं, गौशालाओं में व्यवस्थाओं की कमी है।
अभी आपको हरिंदर, हरिंदर
नहीं नहीं, मेरे को नहीं, नहीं, मैं, मैं, मैं जवाब चाहता हूँ। नहीं नहीं, मैं ये, मैं ये कहना चाहता हूँ, मैं नहीं नहीं, ठीक है, ठीक है, ठीक है, मैं ये जानना चाहता हूँ, मैं ये जानना चाहता हूँ, योगी जी गाय के साथ बाकायदा फो-, फोटो खिंचवाते हैं, मीडिया चैनल पर उनका चलता है, गायों को चारा खिलाते हैं, गाय गाय आपके भाषणों में भी होता है, ठीक है, हर चीज़ है, लेकिन गायों की जो व्यवस्था ये बता रहे हैं, सड़क पर गाय मर रही हैं, गौशालयों में मर रही हैं, व्यवस्थाओं की कमी है, इस पर क्या कहेंगे आप?
राजनीति कर रहे हैं।
मैं जवाब देना चाह रहा हूँ। जिस दिन ए सुनिए भैया, अब जवाब ले लो ना थोड़ा सा।
2014 में जब माननीय नरेंद्र मोदी जी ने संसद में माथा टेका ना, उस दिन उन्होंने कसम खाई थी स्वच्छ भारत मिशन की। आप इनसे कसम खा के पूछ लो, आज जो है ना आदमी अगर रोड पर चलता हुआ केला खाता ना, या तो छिलकों को जेब में रखेगा, गाड़ी में रखेगा, जाकर डस्टबिन में डालेगा। इसी तरह से मैं आपकी बात से सहमत हूँ। योगी जी ने 2017 में, सुनो पहले, 2017 में योगी जी ने गौशाला के लिए, मैं, मैं वहीं आ रहा हूँ, मैं वहीं आ रहा हूँ भैया, मैं वहीं आ रहा हूँ ना।
मैं बात मैं बात गाय की कर रहा था, प्लास्टिक पर आ गए। हाँ,
लोगों को बदलना भी जरूरी है, सिस्टम को बदलना भी जरूरी है। सिर्फ दलितों की सरकार कह कह कर दलितों का बहुत अपमान किया, अपनी मूर्ति लगा दी बारह हजार करोड़ में। मैं इस बात पर आ रहा हूँ, गौशाला के लिए जो माननीय योगी आदित्यनाथ,
अरे उन्होंने दलितों का जिक्र किया, आप क्यों बिल मिला गए? उन्होंने दलितों का जिक्र किया, आप क्यों तिल मिला गए? रुकिए,
एक मिनट, मैं जब वहीं आ रहा हूँ ना गौशाला पे, यार मैं अपने गांव में देखता हूँ, अपने गांव में देखता हूँ, ये जनता भी यहाँ भरेगी। गाय का दूध काढ़ा छह सात महीने और गाय को रोड पर छोड़ दिया, इसके लिए जनता भी दोषी है। लेकिन
जनता दोषी है, कैसी बातें कर रहे हैं आप, कैसी बातें कर रहे हैं आप? अगर कोई जनता बता रही है,
पहले मेरी बात सुनो ना भाई साहब, घूम फिर गए, देखो सुनो, असली सच कड़वा होता, लेकिन हम लोगों ने गौशाला हर तीन किलोमीटर,
आप करें तो मीठा मीठा, बाकी सब दे दें, जनता को कड़वा कड़वा।
अरे नहीं मैं बता रहा हूँ ना, हर तीन किलोमीटर पर गौशाला, जहां से गायों को मरने की खबर आई, प्रशासन ने उनको निलंबित किया, उनके खिलाफ कार्रवाई की और आज गौशाला बन रही है।
मरी क्यों, मरी क्यों? सवाल है मरी क्यों? अगर आपकी सख्ती होती तो मरती ही नहीं। मरी क्यों,
वो मरने की भी खबर आई, बीमार गाय थी, बीमार थी गाय वो।
मरी क्यों, मरी क्यों? सवाल है, जनता का सवाल है कि मरी क्यों? अगर आपने जी
दवा के नाम पे पैसा बना रहे, चारे के नाम पे धांधलेबाजी हो रही है। वो मरी क्यों, मरी क्यों, नौबत क्यों आई ऐसी? इन्हें पूछो एक बार भी। गौशाला द-, गौशाला दस लाख में बन रही है, पचास पचास लाख के बिल दे दिए गए। इन्हें ये पूछो जब सत्ता में नहीं रहेंगे इनका क्या हाल होगा।
ठीक है, आपने आपने एक बात कही, आपने कहा कि ठीक है गौशाला में ऐसे ऐसे मौत की खबर आई इसलिए हमने वहां पर निलंबित किया, मरी क्यों, ये सवाल है।
भैया मरी, सुनो मेरी बात, गाय
सरासर मैं आपको बताता हूँ, हमारे जिला अध्यक्ष मनोज चौधरी जी, उन्होंने आंदोलन किया और तब वो जो डॉक्टर था वो सस्पेंड हुआ और जो अधिकारी वो सस्पेंड हुआ, फिर जेल गए वो। ये झूठ बोलते हैं, कोई नहीं आया ना इनका कोई गौरव वाला आया, ये सिर्फ ढोंग करते हैं। गाय माई घूम रही बेचारी, कोई रोड पर गाड़ी चढ़ा देता सब आप जाके देखो सारे रोडों पर गाय बैठी रहती है और खेतों में बुरा हाल है, किसान रो रहे हैं। ये सिर्फ जुमलाबाजी कर रहे हैं। मैं आपको कह रहा था ना कि ये जो ना जूती मार के निकालेगी जनता इन्हें।
जितनी गौशाला होनी चाहिए इतनी यहाँ पे गौशाला नहीं है, यहाँ पे ज़्यादा गौशाला बननी चाहिए, जिससे कि ये जो गौ माता जो रोडों पे घूम रही है ना, ये सारी गौशाला में चली जाए। और उसके बाद में हमने गौ माता के चारे की आवाज़ उठाई थी। एक गौ माता के लिए एक दिन का चारा था तीस रुपया, एक मिनट रुकिए, एक दिन का चारा था तीस रुपया। और जब हमने आज उठ, आज आवाज़ उठाई है ना, आज की रेट में ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण के द्वारा या प्रशासन के द्वारा, मैं सामाजिक कार्य करता हूँ और आज एक गाय के लिए मैं आवाज़ उठाता हूँ हर किसी की, मैं किसी पार्टी के साथ नहीं हूँ।
आप क्या कर, आप क्या काम क्या करते हैं? सामाजिक कार्यकर्ता कौन से समाज की सेवा कर?
एक मिनट रुकिएगा, फिर उसके बाद में, उसके बाद में प्रशासन ने या प्राधिकरण ने, सरकार ने,
प्राधिकरण का मैं जवाब दे रहा हूँ, प्राधिकरण का।
नहीं मतलब पैसा कमाने के लिए कुछ तो करते होंगे, उसके लिए।
उसमें, उसमें एक मिनट रुकिए, उसमें प्रशासन ने प्राधिकरण ने सौ रुपये का चारा एक गाय के लिए वहाँ पे उधर कराया।
सोर्स ऑफ इनकम पूछो, मैं वही पूछ रहा हूँ।
आज के समय में वहाँ पे वहाँ पे वहाँ पे आज के समय में एक गाय
मैं नहीं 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 मैं ये ये देखिए ये देखिए बुरा मत मानिएगा व्यक्तिगत तौर पर, लेकिन जब मैं किसी से पूछता हूँ, कोई नेता लुक का आदमी होता है, उससे मैं पूछता हूँ कि आप क्या करते हैं, वो समाज सेवा करता है।
बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं मानूंगा
मैं वो समाज सेवा ढूंढ रहा हूँ जहां पर सिर्फ समाज सेवा करने से इतना मेवा मिल जाता है। आप ये बताइए करते क्या? मैं आपसे बार बार पूछ रहा हूँ, आप समाज सेवा
मैं मैं केवल मैं केवल मैं केवल आवाज़ उठाता हूँ, हाई कमान तक पहुँचाता हूँ, उसकी हाई कमान तक आवाज़ जाती है जो भी सरकार होती है, और उसकी यहाँ पे जब प्राधिकरण में आती है तो उसके बाद में मैं मैं मेरे दौर मैं अपना पैसा मैं तो आवाज़ उठा करके बोलता हूँ प्राधिकरण से।
उसके लिए क्या करते हैं? पैसा कमाने कैसे, घर कैसे चला, पैसा कैसे कमाते हैं, मैं ये पूछ रहा था आपसे।
कौन?
आप
मेरा तो रियल एस्टेट काम है,
रियल एस्टेट का काम है ये बोलिए आप। हाँ ठीक
मेरा रियल एस्टेट काम है, मेरा वैसा नहीं है कुछ भी, मेरा कारोबारी है, मैं रियल प्रॉपर्टी काम करता हूँ अपना और जनहित में काम करता हूँ।
ठीक है, प्रॉपर्टी का काम करते हैं, ठीक ठीक है, ठीक है, हाँ बताइए।
गाय की बात आ रही है ना, गौशाला वाली, कितनी गाय मरी हुई की वीडियो मैं दिखवा दूंगा जो भूख से मरी है। ये कह रहे हैं महोदय, कह रहे हैं महोदय कह रहे हैं कि रोड एक्सीडेंट हुआ है उनका, रोड से उठा के गौशाला। इतने बढ़िया लोग हैं जो नौ की चीज सौ में बिल नहीं भेजेंगे। ये गौशाला के नाम पर जो गोरख धंधा हो रहा है, किसके काम चल रहे हैं?
मैं
प्रॉपर्टी के आज की डेट में इतनी डाउन है, सब लोगों ने धंधे बना रखे हैं।
मैं किसी
ठीक है, नहीं मैं ये चीज़ समझा, बढ़िया बात है, मैं ये चीज़ समझा कि यहाँ पर ये एक प्रमुख मुद्दा है, गाय गौशाला ये प्रमुख मुद्दा है यहाँ पर, इसको लेकर आपके पास क्या है?
कहने लायक तो हो गए गाय, आज से पहले नहीं पता था गाय का, सिर्फ माननीय योगी आदित्यनाथ जी के आते ही
नहीं देखिए, सॉल्यूशन पर, सॉल्यूशन पर बात करते हैं, सॉल्यूशन बात करते
हर तीन किलोमीटर पे गाय का गौशाला बन रही है। हाँ, हर तीन किलोमीटर पे आप सर्च मारिए, जलपुरा में बन रही है, बजीतपुर में बन रही है।
यार भाई हमें भी यार कुछ कहना
पहन के तुम ये बैठे, तुम ये गौशाला सरकारी काम है क्या?
एक एक लाख की आबादी है।
सरकारी काम नहीं, आप बनाओ गौशाला, हमारी है।
नहीं हम क्यों बना हुए?
हम बात करें गाय की तो ये कहते हैं गाय पर राजनीति कर रहे हैं, इनकी गाय नहीं है। पूछो इनसे, इनसे पूछो, पूछो गाय हमारी।
आपकी जिम्मेदारी क्या है?
अगर हम गाय की बात करें तो हम गाय की बात करते हैं, अगर हम इनसे कहें तुम्हारी भी जिम्मेदारी गाय की है तो इनकी नहीं है। हर जगह गौशाला भाई साहब, आप सर्च मार के देखिए, नोएडा अथॉरिटी भी गाय की कई गौशाला खोली है, ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी ने भी कई गौशाला खोली है। गौशाला की जमीनें ऐसे भूमाफियों पे थी, वो निकाली गई हैं। ऐसे चंद्रशेखर जैसे बहुत जो देश विद्रोही लोग थे, उन्होंने जमीन दबा रखी थी, वो सारी जमीनें निकाली गई, गौशाला बन रही हैं।
हैं। ठीक है, अब जनता से एक एक जनता जी,
भाई साहब एक मिनट, देश केवल गाय से चलेगा?
जो जमीन
एक बात सुनिए, मतलब देश गाय से नहीं चलेगा, गाय और गोबर से नहीं चलेगा। हर तीन किलोमीटर में बना दोगे ये तो फिर बाकी क्या होगा? और दूसरी बात, ये भाई साहब तीन बैठे
अरे एक बात बताइए, एक बात बताइए, वो सॉल्यूशन दे रहे हैं कि तीन तीन किलोमीटर पे गौशाला बन जाएंगी, गाय व्यवस्थित ढंग से हो जाएंगी, आप कह रहे हैं फिर आपको, फिर एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, फिर फिर एक मिनट एक मिनट, फिर आपको उससे भी समस्या है, आपको उसमें भी समस्या है।
देश गाय पे चलेगा नहीं? बिल्कुल समस्या है यार, तीन तीन किलोमीटर पर बाकी क्या होगा?
अब ये बताओ भाई, ये कह रहे हैं कि गौशाला मत बनाना,
मैं गलत, मैं इनके साथ सहमत नहीं हूँ।
हर तीन किलोमीटर
मैं मैं कह रहा हूँ इनसे ये पूछा नाम, गौशाला का नाम पूछो, गौशाला का नाम पूछो।
नहीं इनका पहले जवाब दे दिए, ये कह रहे हैं
हर तीन किलोमीटर पे एक जलपुरा में है, एक दादरी है। इन्हें अपनी नहीं पता, इन्होंने कितनी बार चारा पहुंचाया। पहली रोटी ये गाय की बता रहे हैं, ये पहली रोटी गाय की बता रहे हैं, कितनी बार चारा पहुंचाया शर्मा जी बताओ।
तो इनसे बाद में पूछूंगा, पहले इनसे, पहले इनका सुनिए, इनका सुनिए, पहले इनका सुनिए।
इनके सांसद कहाँ है? इनके सांसद जन्मदिन कहाँ मना रहे हैं आप पूछो ना।
ये कह रहे हैं कि गौशाला होनी नहीं चाहिए,
महेश शर्मा जी कहाँ है? जो गांव इन्होंने गोद लिए वो कहाँ है?
बताइए।
जो
इन्हें पता ही नहीं, अभी चिल्लाने का काम है। यहीं भाई साहब सुनो, अरे भाटी जी खड़े मायचे के, बूझो ना बारह करोड़ की परियोजना मायचे गांव में जो गांव गोद लिया, बूझो अभी शिलान्यास करके आए ये साथ वहां। अरे ये तुम्हारी पर्सनल इंटेंशन है। माननीय सांसद जी, जन्मदिन बनाने वाली पार्टी ये कोई मायावती की पार्टी नहीं है, ना ये कांग्रेस की। क्या आज, आज इटालियन सोनिया गांधी जी का जन्मदिन मनेगा? संगठन की सिर्फ। अरे भाई साहब जन्मदिन पे भी
ठीक है, चलिए, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, मैं समझ गया, मैं समझ गया, आपकी बात भी मिल गई, आपकी बात भी मिल गई, ठीक है, ठीक है।
वो हॉस्पिटल वाला कारोबारी आज जनता का जन प्रतिनिधि बना बैठा है, ठीक है ना? उनके पैसे कितने किलो का केक कटेगा पूछो ना एक बार।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। आप क्या करते हैं? आप नाम बताइएगा अपना।
राजेश कुमार।
राजेश कुमार जी, आप क्या करते हैं?
मैं यहीं शॉप है मेरे सब्जी की दुकान है।
अच्छा ठीक है, ठीक है। राजेश जी ये बताइए, ये देखिए नेता तो अपने अपने मुद्दों पर लड़ते हैं, अपने अपने उनके पास तो तमाम बातें हैं, तमाम शब्दावली इनकी बेहतरीन है, शानदार है, हर चीज़ है। 370, राम मंदिर, ये चौ-, 24 मिनट में हर आदमी कह देगा यहाँ पर कि उसी ने सब कुछ किया, देश का विकास, प्रदेश का विकास सब उन्हीं ने किया। आम आदमी के तौर पर मैं ये बात जानना चाह रहा था कि आपको क्या लगता है कि कौन सी सरकार होनी चाहिए, कौन सा स्थानीय नेता ऐसा है जो सच में जनभावना रखता है, जो सच में समाज सेवा करने की नीयत है जिसकी, तो ऐसी कौन सी पार्टी है जो आपको लगता है कि आम आदमी से डायरेक्ट कनेक्ट कर पा रही है आज की डेट में? क्योंकि आपने तो कई सरकारें आती जाती देखी हैं यहाँ पर स्थानीय लेवल पे।
नहीं हाँ पता जी देखो जी हम तो बीजेपी के वो हैं बीजेपी को ही हम वोट देंगे क्योंकि काम भी किया है।
ठीक है, बीजेपी ने काम किया, आप सीधे तौर पर कह रहे हैं, इस बात को आप एक्सेप्ट कर रहे हैं, बीजेपी सीधे काम किया है, ठीक है,
प्यारे भैया, ये वो बीजेपी है, इसका माननीय सांसद जिसका जन्मदिन है, जिसके लिए बोल रहे हैं। उत्तराखंड में एक रैली की जिम्मेदारी पार्टी ने दी है, बाई गॉड। यानी लोग सोचते हैं कि आज मेरे मायावती जी के जन्मदिन पर चौदह चौदह पंद्रह पंद्रह हजार की पर्चियां करती थी, आरटीओ को एक टारगेट दे दिया जाता था, भैया अखिलेश यादव की पे एक टारगेट दे दिया जाता था कि आज आपको पूरे जिले से पचास लाख रुपए मेरे जन्मदिन पर भेजना। ये वो पार्टी नहीं है।
चलिए ठीक है।
अभी अमेरिका से आए हैं मोदी जी, ऐसे ड्रामा कर रहे थे जन क्या कौन सा तोप लिए क्या है, हैं? क्या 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 इन्होंने? अरे वो थूत पिटवा के गए अफगानिस्तान में अमेरिका जिसकी बात कर रहे हैं। अरे जो तालिबानियों से डर के भाग गया उसको हमारी मदद करेगा। चीन चापलूसी करने वाले लोग ये, अरे पूरे देश का बेच के खा गए। हालात देखो, बुरे बुरी माला और करा एक एक चीज ग्यारह ग्यारह सौ रुपए बढ़ गए पाइप पे, जो पाइप लगा ले। स्वच्छ भारत अभियान की बात कर रहे हैं ढोंगी, ये निकाले ढोंग पे चलते हैं सर। जितना देखो जब देखो पाकिस्तान चिल्लाते रहते हैं। अरे एक हफ्ते में पाकिस्तान के हमने दो टुकड़े कर दिए थे, भूल गए क्या ये लोग? ये कुछ नहीं कर पाए, पाकिस्तान का बाल भी टेढ़ा नहीं कर पाए, वो चीन की यार लग गया। ढोंग के सिवा और कुछ नहीं आता इन्हें।
मैंने पहले ही बार, 10 साल हो गई पत्रकारिता करते हुए, पहली बार ऐसा देखा कि कोई नेता पार्टी ज्वाइन कर रहा हो और वहीं बैठकर कहता हो कि मैं यहां पर आया हूं, इस पार्टी को बचाना है। हर कोई कहता था कि मजबूत करूंगा, अब मैं पार्टी में आया हूं मजबूत करूंगा। पहली बार कन्हैया कुमार ने कहा कि अब मैं आया हूं तो कांग्रेस को बचाना है, कांग्रेस को बचाना है। वो मान चुके कांग्रेस डूब चुकी है।
नहीं, कांग्रेस से डूब जाएगी। कांग्रेस एक सोच है, सोच कभी डूबती है क्या?
उसने बोला कांग्रेस बचाना है, कांग्रेस बचाना है, कांग्रेस बचानी है।
सोच कभी डूबती नहीं है। कौन कह रहा है कौन कांग्रेस?
कन्हैया कुमार ने कहा कांग्रेस बचानी है,
अरे जनता स्वयं बदल देगी, बचाना क्या है?
राहुल गांधी नहीं बचा पा रहे थे।
राहुल गांधी नहीं बचा पा रहे तो क्या और लोग नहीं है क्या उसमें? पार्टी खत्म हो जाती है एक आदमी से पार्टी।
ठीक है, तो ये बता दीजिए, बस एक चीज बता दीजिए, अमेठी से आने वाले समय में जब लोकसभा चुनाव होंगे तो अमेठी से कन्हैया कुमार लड़ेगा?
कन्हैया कुमार नहीं लड़ेगा, जो भी पार्टी उम्मीद
ठीक है, आप, आप मानते हैं कि कन्हैया कुमार राहुल गांधी से बेहतर है?
नहीं, ऐसे तो पार्टी का हर व्यक्ति बेहतर होता है अपने आप में।
कन्हैया कुमार कह रहे हैं पार्टी को बचाना है, तो पार्टी को राहुल गांधी नहीं बचा पा रहे तो जो कन्हैया कुमार बचाएंगे।
ऐसा कुछ नहीं है, जो आदमी अपनी मेहनत
नहीं, नहीं, मैं हाँ या ना में जवाब दीजिएगा। उन्होंने कहा पार्टी को बचाना है, राहुल गांधी नहीं बचा पा रहे तो ये बचाएंगे।
नहीं ना, राहुल गांधी शीर्ष नेतृत्व में है और वो वो हर आदमी की जरूरत पड़ती है, एक आदमी से पार्टी थोड़ी नहीं चलती है।
की जरूरत क्यों पड़ी?
हर व्यक्ति को पता है भाई एक सिस्टम से देश चलता है और ऐसी पार्टी चलती है, इसमें कौन सी बड़ी बात है।
अमरिंदर सिंह की जरूरत नहीं थी।
अमरिंदर सिंह अपने आप में उनके कुछ पर्सनल डिसीजन चल रहे थे।
उन्होंने तो कहा कि अपमानित करके हमें बाहर निकाल दिया।
ऐसा कैसे हो सकता है, उतने टाइम वो मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं क्या?
चलिए ठीक है, आखिरी आखिरी टेक लूंगा आप सबसे, समय की कमी के कारण। हाँ बताइए।
भैया कह रहे हैं कि इनके खानदानी पार्टी है कांग्रेस पार्टी, मैं इनका जवाब दूंगा। क्या मनमोहन सिंह इनके बुआ के लड़के थे, फूफी के लड़के थे राहुल गांधी के? कोई जाति वर्ग तो देखा ही नहीं गया। दस साल प्रधानमंत्री क्यों रहे है इनके पास जवाब? पूछो इन्हें। ज़्यादा ऊंची आवाज़ में बात करने से, ज़्यादा घुमा फिरा के बात करने से कोई बड़ा नहीं होता है। देश में भूख, रोजगार, उद्योग स्थापित करे जाएं, ये चीज़ें बहुत जरूरी है। ये बातें जो है ना मीठी मीठी बातें खाने को नहीं, इनसे पेट नहीं भरता है।
ठीक है ठीक है ठीक है, आप बताइए। आखिरी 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 बात है।
मुसलमान मैं नोटा से बाहर नहीं आया हूँ।
आप नोटा से बाहर आए? नोटा में ही है तो ठीक है, आप बताइए।
जी सर, मैं कह रहा हूँ कांग्रेस के बस की नहीं है, कांग्रेस तो बाहर भारत मुक्त कांग्रेस हो गया।
ठीक है, आप बताइए।
देखो, मैं ये चाहता हूँ जितनी भी पार्टी है वो धरातल पे काम करे, जनहित में काम करे। जो आज के समय में बेरोजगारी फैली हुई है इसकी तरफ
पर काम करे। ठीक है, जनता के मुद्दों की बात कर रहा हूँ, जनता के लिए बताइए आप क्या कहना चाहेंगे अपने नेताओं से?
बीजेपी बहुत बढ़िया काम कर रही है, कुछ नहीं और कुछ नहीं है, जितनी पार्टियां बैठी हुई हैं सब अपनी नेतागिरी दिखा रहे हैं। आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में दो चीज़ फ्री करी है, एक शिक्षा और एक बिजली। सौ रुपये आते हैं आम आदमी पे बजट में, तो अस्सी रुपये उसी में खर्च कर देते
खर्च करके। ठीक है, चलिए आपसे पूछ लेता हूँ, आपको क्या लगता है कि कौन सी जनता के तौर पर आप क्या पार्टियों को, जो नेता यहाँ बैठे हुए हैं उनको क्या संदेश देना चाहेंगे?
यही है कि वो सबने ठीक कहा है और बीजेपी का ही है, बीजेपी का ही
आपको बीजेपी का माहौल दिखता है।
हम सत्ता के साथ हैं, पर सत्ता से और नेताओं से हमारी ये गुजारिश है कि यहाँ के मूल निवासियों को रोजगार और यहाँ की कंपनियों में हमारे लोकल युवाओं को, मूल निवासियों को रोजगार और दादरी में मीर भोज यूनिवर्सिटी बने, ये हमारी योगी जी से मांग है।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। अब आखिरी आखिरी टेक है आप सभी से, समय जो है वो खत्म। जी बिल्कुल, युवा को तो हमेशा मौका। हाँ
नमस्कार जी, मेरा
नमस्कार नमस्कार, अपना नाम बता दीजिए, क्या करते हैं आप?
मेरा नाम तुषार नागर है, मैं स्टूडेंट हूँ।
नागर साहब क्या करते हैं? स्टूडेंट है आप। अच्छा नागर, ये बताओ यार, तुमने देखा होगा कि ये जो चार बैठे हुए हैं, चार पार्टी के लोग हैं, आपने सरकार बदलती भी देखी होगी, स्टूडेंट हो, बिल्कुल नए नए आगे बढ़ रहे हो, सरकारों का आप क्या देखते हैं, क्या रोल है अगर कुछ चीज़ बेहतर हो जाए, क्योंकि दिमाग बड़ा क्रिएटिव होता है इस वक्त।
देखिए तो ऐसे स्टूडेंट हूँ मैं, फिलहाल अपने एजुकेशन सिस्टम को ही देखना चाहूँगा। एजुकेशन जो सिस्टम जो चल रहा है उसमें बहुत बदलाव आए हैं बीजेपी के आने के बाद, लेकिन जो कांग्रेस सरकार में पहले जो बदलाव थे, जो बदलाव अब आए गए हैं, जो पहले सिस्टम था उसमें चेंजेस आए गए हैं, कुछ अच्छे चेंजेस हैं, कुछ गलत चेंजेस भी हैं। कुछ पढ़ाई में जैसे कि पहले बोर्ड के एग्जाम्स होते थे, अब सब कुछ ही सीबीएसई ने बोर्ड हटा दिया है, बोर्ड नहीं होता है, सिर्फ दो क्लासेस में बोर्ड होगा, टेंथ में और बोर्ड में। लेकिन अगर बच्चा लैक करता है पढ़ने में तो उसमें काफ़ी समस्याएं आती हैं बोर्ड की वजह से। कांग्रेस सरकार में जो सिस्टम था वो सिस्टम ये था, सीसीई पैटर्न था। सीसीई पैटर्न से जो बच्चा एवरेज है और जो बच्चा हाई क्लास पढ़ रहा है उनका सबका बराबर होता था, सब बच्चे इक्वली पढ़ सकते थे।
जब चुनावी जब बातचीत करते हैं, जब चुनावी जब चर्चा करते हैं, सबसे अच्छी चीज़ ये निकल कर आती है, कोई व्यक्ति आ जाता है, कोई छात्र आ जाता है, कोई युवा आ जाता है जो बड़ा मासूम सा सवाल रखता है, लेकिन उसके पीछे उसके तर्क होते हैं। बहुत बहुत शानदार बोला आपने, बहुत बढ़िया बात बोली, ताली बजा दो एक बार आपके लिए। तो आप चारों लोगों से, आप चार जो प्रतिनिधि बैठे हुए हैं, आखिरी आखिरी बात, आखिरी आखिरी टेक, जनता से अगर आप सीधे तौर पर कहना चाहें तो क्या बात कहेंगे, कम शब्दों में, कम सेकंड में? हाँ,
मैं यही कहना चाहूँगा कि आपने पहले भी देखा है, हमने बहुत काम किया है। ऐसा नहीं है कि बीजेपी कहती है कि भाई सत्तर साठ साल में, इन्होंने दस साल में भी कुछ नहीं किया। और अगर हमारी सरकार यहाँ पे आती है तो हमारा सबसे पहला मुद्दा यही रहेगा कि हम किसानों के लिए काम करेंगे, जो यहाँ का शहरीकरण उसको उसका सुधार करेंगे, और जो जनता की मूल वो हैं, मतलब जो कमियाँ हैं या जो समस्याएं हैं उनका उनका निदान हमारा सबसे पहली प्राथमिकता रहेगी।
देखिए, हमारी पार्टी अगर सत्ता में आती है तो सबसे पहले 300 यूनिट बिजली फ्री, शिक्षा जो दिल्ली जैसा मॉडल है वहाँ यहाँ लागू करेंगे, और जो किसानों की समस्याएं हैं, जो प्राधिकरण में उनकी लीज बैक की समस्याएं हैं, उन समस्याओं को प्राथमिकता से सॉल्व किया जाएगा। कि जो अथॉरिटी है बीस बीस हज़ार करोड़ के भ्रष्टाचार में फंसी है, उसको भी निकाल करके उस पैसे का सदुपयोग करते हुए यूनिवर्सिटी बनाई जाएगी।
सबसे मेन जो क्षेत्रीय हमारी जो समस्या कुछ हमसे रह गई हैं, सबसे पहले तो हमारा रोजगार, युवाओं के लिए रोजगार की व्यवस्था हम लोग कर रहे हैं। उसमें हमने रोजगार जो है कंपनी लग रही है उसमें चालीस परसेंट का क्लोज डाल दिया। किसी के लिए अगर इंडस्ट्री कोई लगाएगा तो उसमें चालीस परसेंट क्षेत्रीय युवाओं को रोजगार मिलेगा। दूसरा, शिक्षा पे बहुत अच्छा काम चल रहा है और, और अच्छा चलेगा।
ठीक है, किसानों के लिए एक बार बताइए, किसान जो अभी सड़कों पर।
बिल्कुल, किसानों की भी मैं आपको बता दूं, अभी किसानों के लिए माननीय योगी आदित्यनाथ जी आए थे, चालीस गांव ग्रेटर नोएडा के हैं, जो बैकलीज की जो मांग थी, बहुत पुरानी मांग थी दो हज़ार सात से, वो भी मांग मान ली गई है। इसी तर्ज पर चौंसठ परसेंट, दस परसेंट अतिरिक्त जो मुआवजा है वो भी जल्दी घोषणा होने वाली है।
ठीक है, आप बताइए।
देखिए, सबसे बड़ा जो समस्या है कि लोग समझ नहीं रहे हैं, जो तीन खेती कानून है उसमें जो एमआरपी खत्म की गई है वो इस देश के आम उपभोक्ताओं के लिए नासूर साबित होने वाली है। दो सौ रुपये लीटर सरसों का तेल बिक रहा, लोगों को, लोगों की रोटी को तिजोरी में बंद करने का कानून बना। और ये <clears throat> और ये अभी जो इन्होंने एक अधिनियम लाया है कि अब खुला सरसों का तेल नहीं बिकेगा, ये गरीब आदमी को उसके खाद्यान्न से भी मरहूम रखना चाहते हैं, गरीब की रोटी को तिजोरी में कैद करना चाहते हैं। सबसे पहले बड़ा राष्ट्र होने
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। एक चीज, एक चीज, एक चीज, एक चीज और अगर आप बताते चले हमें थोड़ा सा क्लैरिटी के लिए कि आप किसी बड़ी पार्टी के साथ जा रहे हैं या फिर छोटी-छोटी पार्टियां मिलकर।
देखिए, ये, ये तो हम अभी नहीं बताएंगे, हमारा राष्ट्रीय नेतृत्व।
ठीक है, ठीक है, आप बाद में बताएंगे। ठीक है, तो इसी के साथ जी ठीक है, ठीक है। अरे वरिष्ठों को तो बड़ा मौका मिलना चाहिए जी। आपने तो कई सरकारें आती जाती घूमती फिरती सब देखी, आप ये बता दीजिए कि सारे नेता हैं, पार्टी आपने बहुत ज्यादा आती जाती आती जाती देखी, कौन से समय में आपने देखा कि हाँ इस बार बड़ा बदलाव आया?
तो मैं इस बारे में सिर्फ इतना कहूँगा कि मैंने बीस इलेक्शन देखे हैं और लड़वाए हैं, और जिस काम को तुम लोग कर रहे हो, मैं खुद एक समीक्षक हूँ और मैं जनता के बीच जाके और उनकी नब्ज टटोलता रहता हूँ।
अभी mahaul kya hai?
अभी माहौल की बात बता रहा हूँ मैं, मेरे कहने का, पर मेरी बात को आपको सुनना पड़ेगा क्योंकि मैं लिखता पढ़ता अपना विश्लेषण अलग तरह से करता हूँ। मेरा mahaul kya hai, अब आ रहा है चुनावी माहौल, तो चुनावी माहौल की बात बता रहा हूँ जो मैंने अपने अपने लाइनों में है।
पूरी बात सुन लेना मित्रों, सपेरे बॉबी पे बीन लिए बैठे हैं तो सरब भी चालाक हैं, दूरबीन लिए बैठे हैं। अब मेरी समीक्षा सुन लो, सपेरे में किसे कह रहा हूँ, जितने भी उम्मीदवार हैं या जितने भी प्रशंसक हैं, जितने भी प्रशासक हैं, वो सारे के सारे सब सारे के सारे सपेरे हैं और बीन बजा रहे हैं। और बॉबी उसको कहते हैं कि जो वोटों का बहुत बड़ा गढ़ है, जहाँ जहाँ बहुत ज़्यादा वोट है वो। और जो मैं सर बता रहा हूँ, वो कह रहा हूँ वोटर के लिए, तो सरब भी इंतजार कर रहा है कि वोट किस करवट बैठेगा। अब का जो माहौल है, जितने भी भारत में आज तक चुनाव हुए, ये माहौल अब का जो माहौल है ये सब माहौल में सबसे अलग है। अब यहाँ आम ये बैठी आम आदमी पार्टी, इसकी बात सुन लीजिए। मैं ग्यारह बारह में एक साल यहाँ रहा परी चौक पे अन्ना जी के साथ में। अब आम आदमी, मैं खूबसूरती की बात बता रहा हूँ, आम आदमी पार्टी की खूबसूरती बता रहा हूँ। जब से ये वहाँ ये दिल्ली में आई है तो शिक्षा में और चिकित्सा में इसका जवाब नहीं। अब आइए यहाँ की बात, मैं खूबसूरती की बात बता रहा हूँ। हर आदमी, हर पार्टी की बात, हर पार्टी की बात करूँगा।
हर पा, हर पार्टी पर समस्या करिए।
हर आदमी, हर पार्टी का व्यक्ति अपनी बात का मंडन और दूसरे की बात का खंडन करने में बड़ा माहिर है। अब आदमी अपने अपने हिसाब में बोलता है। खूबसूरती कांग्रेस की भी देखो, कांग्रेस को आप हल्के मत लेना, क्यों कांग्रेस ने देश को जिंदा किया। अब एक नई पार्टी आई है भाजपा की, भाजपा के बारे में सिर्फ इतना कह रहा हूँ, भाजपा की जो इतनी स्थिति है, भाजपा ने देश को ठीक ठाक बचा रखा है। आज मैं बता रहा हूँ, भाजपा की जो नीति है वो पहले कभी नहीं थी, धीरे धीरे बदलाव होता रहता है और आदमी की परिस्थिति और मनस्थिति बदलती रहती है। हमने कई नेताओं को देखा, अब इसमें थे, अब इसमें थे। अरे एक नेता तो ये कह रहा था कि जो नेता दल नहीं बदल सकता वो देश क्या बदलेगा। यहाँ तक क्यों किसान, किसान की, अरे पूरी बात तो आ जाने। अब आई, अब यहाँ बैठा आज़ाद का आदमी बैठा, कोई बैठा है, ये भी, ये भी बड़ा मजबूत व्यक्ति है, ये जो आज़ाद का आदमी है बड़ा मजबूत व्यक्ति। अब किसान की बात सुन लो, किसान की मिलीजुली प्रक्रिया है। अब जहाँ तक किसान की बात है, किसान, मैं भी किसान हूँ, किसान की जो हालत है, किसान कर्ज में तो मित्र जन्म लेता है और कर्ज में ही जीता है और कर्ज में ही मर जाता है। एक अकेला ऐसा किसान है, अगर आप मेरी बात पूछो तो जितनी भी फैक्ट्रियां चल रही हैं, जितने बड़े बड़े उद्योग चल रहे हैं, जितने भी उद्योगपति हैं, यह सब खेती के भी उसमें हैं, किसान के पीछे हैं। इस समय जो सबसे दुर्दशा है वो किसान की हालत, और यही नहीं हर जगह। अब दूसरी बात पे आ जाओ, मैं दूसरी बात पे आ जाओ। अच्छी बुरी तो सब में होती है, अच्छा भी होता है बुरा भी होता है, सुरक्षा के नाम पे भी कोई कमी नहीं है, लेकिन आप भाजपा को भी हल्के में नहीं ले सकते मित्रों, अपनी जगह ये भी अच्छा काम कर रही है।
वो तो भारी है ही, सत्ता में तो पार्टी है ही, सबकी बारी है ही। तो ये था आज का हमारा माहौल गर्म है कार्यक्रम, जिसमें हमारे साथ नेता थे और इसके साथ ही हमारे साथ जनता थी। खुलकर बात हुई, खुलकर परिचर्चा हुई। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में शामिल होने के लिए, कार्यक्रम में ज्वाइन होने के लिए। जनता का भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, हमसे बातचीत करने के लिए। तो माहौल गर्म है का कार्यक्रम आज जो कि पहुंच चुका था dadri vidhansabha. ऐसे ही हम लगातार और भी विधानसभाओं में जाते रहेंगे, बातचीत करते रहेंगे, जनता का और नेता का जो बीच में जो एक माध्यम है उसको स्थापित करने की लगातार कोशिश करते रहेंगे। तो इसलिए हम एक बात और आपसे कहना चाहते हैं कि कार्यक्रम को देखते वक्त एक चीज याद रखिएगा कि हमको अगली बार कहां जाना है, क्योंकि टीवी पर आप देख रहे हैं वो तो है ही है, लेकिन आपके हाथ में जो मोबाइल है वो बड़ा कामगर है, तो हमको लगातार लिखते रहिएगा, हमको बताते रहिएगा कि अगली दफा हम किस जगह जाएं और आपके नेताओं से आपके क्या कुछ सवाल हैं। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद। आज हम सब लोग आ चुके हैं dadri vidhansabha में कि जनता अपनी समस्याएं बताएगी और नेता उस पर आज जवाब देंगे।
क्षेत्रीय मुद्दे देख लो, रोजगार के मुद्दे देख लो।
सबसे पहले सुरक्षा चाहिए। आदमी सुरक्षित रहेगा तो हर काम करेगा।
जो काम पहले गुंडे कर रहे थे वो काम आज उत्तर प्रदेश की पुलिस कर रही है।
जनता के पैसों से बिजली तो दे देंगे, लेकिन जो सुरक्षा इन्होंने दी है उसको कैसे दे पाए?
चापलूसी करने वाले लोग ये, अरे पूरे देश का बेच के खा गए ये सिर्फ ढोंग करते हैं, गाय माई घूम रही बेचारी।
भाजपा की इसमें औरत सुरक्षित है।
मस्जिद भी बनवाएगी, मंदिर भी बनवाएगी, गुरुद्वारे भी बनवाएगी, सभी बनवाएगी।
अस्सी प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत क्या करे, राज्य छोड़ के चले जाए।
मन की बात करके बात खत्म कर दी।
अगर इन्होंने सत्तर साल से कुछ किया होता ना तो आज इनको लड़ना नहीं पड़ता।
झूठे ने झूठों से कहा सच बोलो। अरे भाई सरकारी ऐलान हुआ है, सच बोलो।